हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं साइंस के चैप्टर नंबर टू को, जिसका नाम है microorganism friend and foe. यानी कि यहाँ पर इस चैप्टर में हम लोग क्या करने वाले हैं, microorganisms के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो आइए इस चैप्टर को शुरू करते हैं। यहां पर कहता है कि you have seen several kinds of plants and animals, however there are other living organism around us which we normally can not see, these are called microorganism और माइक्रोब्स। यहां पर सिंपली बात यह कह रहा है कि देखो, आप अभी अपनी दुनिया में जब घूमते हो, टहलते हो, फिरते हो, या फिर जो दुनिया देख रहे हो, इसमें आपको बहुत सारे एनिमल्स दिखते हैं, बहुत सारे इंसेक्ट्स दिखते हैं, बर्ड्स दिखते हैं, बहुत सारे प्लांट्स दिखते हैं। तो ये सब आपको पता है कि क्या है, ऑर्गेनिज्म है जो कि हमारी दुनिया में रहते हैं। लेकिन बहुत सारे हमारी दुनिया में ऐसे ऑर्गेनिज्म भी हैं जिनको कि हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते हैं, बिना किसी लेंस के, मतलब बिना किसी माइक्रोस्कोप के या फिर मैग्नीफाइंग ग्लास के उनको हम नहीं देख सकते हैं। मतलब क्या? मतलब हमारी दुनिया में बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जिनका साइज इतना छोटा होता है कि उनको हम आंखों से देखने पर इस प्रकार से नहीं देख सकते हैं। उनको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की जरूरत होती है और ये ऑर्गेनिज्म बहुत ही माइक्रो साइज के होते हैं, इसलिए इन ऑर्गेनिज्म के लिए हम एक शब्द इस्तेमाल करते हैं, microorganism. समझ गए? और इनके लिए एक और शब्द इस्तेमाल होता है जो कि हम कहते हैं माइक्रोब्स। ठीक है, अब यहां पर जैसे उदाहरण के लिए एक एग्जांपल बताता है कि आप जब रेनी सीजन में जब एयर पूरा मॉइस्ट होता है, उस कंडीशन में अगर एक ब्रेड को बाहर छोड़ दें तो उस ब्रेड पर बहुत आपको टाइनी पैचेस दिखेंगे, ग्रे कलर के पैचेस दिखेंगे। वो पैचेस क्यों दिख रहे हैं? क्योंकि वहां पर एक प्रकार का microorganism आ चुका है, वहां पर उस microorganism ने अपना घर बना लिया है, अपनी कॉलोनी बना ली है। तो यहां पर अगर आपको ये हिस्सा दिख रहा होगा, इस ब्रेड में ये पैचेस दिख रहे हैं, ये पैचेस क्या हैं? ये एक प्रकार का microorganism है जो कि इस ब्रेड पर यहां पर अब रहने लगा है। समझ गए? इसी प्रकार से दुनिया में बहुत सारे microorganism होते हैं जो कि अलग-अलग जगहों पर रहते हैं, अलग-अलग तरीके से अपनी जिंदगी को जीते हैं। ठीक है, अब यहां पर बोलता है कि observe this patches through a magnifying glass. अब भाई मैग्नीफाइंग ग्लास है तो आप चेक कर सकते हो, नहीं तो अगर कभी आपको यूट्यूब पर मौका मिले तो यूट्यूब पर सर्च कीजिए, माइक्रोस्कोप से स्कैन किए हुए वीडियोस आपको मिल जाएंगे आसानी से, इनको आप देख सकते हैं कि इनका स्ट्रक्चर कैसा होता है। अब आइए हम लोग अगले टॉपिक पर बढ़ते हैं। टॉपिक नंबर 2.1 है microorganism. microorganism को हम लोग जानते हैं, समझते हैं, उनके बारे में थोड़े मोड़े आइडिया लेते हैं। यहां पर क्या कह रहा है, एक्टिविटी 2.1 है, कहता है कि भाई आपको क्या करना है, फील्ड में से मॉइस्ट सॉइल लेना है। ठीक है, आपने फील्ड में से मॉइस्ट सॉइल ले लिया।
और उसको एक बीकर में डाल देना है, उसमें वाटर डाल देना है। मतलब थोड़ा सा सॉइल लीजिए, बीकर में भर के पानी डाल दीजिए और उसको थोड़ा सा हिला दीजिए और उसके बाद सॉइल के पार्टिकल्स को नीचे बैठने दीजिए। जैसे होता है ना कि चीनी थोड़ा सा हिला देते हैं तो चीनी नीचे जाकर के बैठ जाता है, उसी प्रकार से सॉइल के पार्टिकल्स को ऐसे मिलाइए, सॉइल के पार्टिकल्स नीचे बैठ जाएंगे, उसमें जो पानी बचेगा, पानी थोड़ा सा लेना है, माइक्रोस्कोप से चेक करना है कि उसमें क्या है। आपको क्या मिलेगा? आपको वहां पे tiny tiny little little organisms मिलेंगे जो कि एक्टिविटी कर रहे होंगे, किसी ना किसी प्रकार से चल रहे होंगे, हिल रहे होंगे, कुछ कर रहे होंगे। तो ये क्या हैं? यही microorganisms हैं जिनके बारे में यहां पर हम लोग पढ़ने वाले हैं। इसके बाद यहां पर आगे क्या कहता है, आपको कुछ ड्रॉप्स ऑफ वाटर लेने हैं। कहां से? पॉन्ड से, जो आपके घर के आसपास तालाब है वहां से आप थोड़ा सा पानी लीजिए, उसको माइक्रोस्कोप से देखिए, तो वहां पर जब आप देखिएगा तो वहां पर भी आपको tiny tiny little little organisms देखने को मिलेंगे जो कि एक्टिविटी कर रहे होंगे। इनका शेप साइज बहुत हो सकता है, अलग-अलग प्रकार के microorganism पाए जाते हैं, अलग-अलग होते हैं, वैसा आपको हो सकता है, लेकिन ये सब आपको कहां पाए जाएंगे? ये सब आपको पाए जाएंगे, अ, उस, अ, माइक्रोस्कोप से देखने पर। जैसे कि आप यहां पर, अ, तालाबों में ये जो ग्रीन पैचेस देख रहे हैं, या फिर और भी जगहों पर आपको अलग-अलग microorganism होते हैं। तो जब आप माइक्रोस्कोप से देखिएगा तो इस प्रकार का स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा, ऐसा स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा जो कि क्या है, microorganism है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, आगे क्या बात करता है भाई, तो आगे जब हम यहां पर बढ़ते हैं, आगे यहां पर कहता है कि do you find tiny organism moving around, क्या आपको टाइनी ऑर्गेनिज्म दिखे मूविंग अराउंड करते हुए, घूमते हुए? तो हाँ भाई दिखे, दिखेंगे ही, क्योंकि वहां पर टाइनी ऑर्गेनिज्म रहते हैं, microorganism रहते हैं। तो यहां पर कहता है कि these observations show that water and soil are full of tiny organism. कहता है कि इस प्रकार से जब आप सॉइल को माइक्रोस्कोप से देखिएगा, मतलब सॉइल में वाटर मिला करके चेक करने के लिए हमने वो किया था, सॉइल को माइक्रोस्कोप से देखिएगा या फिर आप पॉन्ड के वाटर को देखिएगा माइक्रोस्कोप से, तो आपको क्या पता चलेगा कि भाई जो सॉइल होता है या फिर आपका जो वाटर होता है जो कि आपको पॉन्ड वगैरह में पाया जाता है, नदियों में पाया जाता है, वहां पर बहुत सारे microorganisms भरे हुए होते हैं। Though not all of them fall into the category of microbes. अब यहां पर बात है कि बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि वहां पर उस पॉन्ड में पाए जाते हैं, लेकिन सभी को हम microorganism नहीं बोलते हैं। जैसे बहुत सारे आपके छोटे-छोटे कीड़े होते हैं जो कि तालाब में, नदी में पाए जाते हैं, वो microorganism नहीं है, वो एक प्रकार से इंसेक्ट उनको हम कह सकते हैं, समझ गए। तो यहां पर कहता है कि these microorganism और microbe are so small in size They can not be seen with the unaided eye. ये जो microorganism की हम लोग बात कर रहे हैं कि ये microorganism है, माइक्रोब्स हैं। कौन है microorganism, कौन है माइक्रोब? ये वैसे ऑर्गेनिज्म हैं जिनको हम नंगी आंखों से नहीं देख सकते हैं, जिनको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की जरूरत होती है, क्योंकि ये इतने ज्यादा छोटे होते हैं। अब यहां पर देखिए, कहता है कि some of these such as the fungus that grows on bread. जो हमने ब्रेड पर पैचेस देखे थे, वो पैचेस किसकी वजह से थे? फंगस की वजह से थे। फंगस क्या है? एक प्रकार का microorganism है। इसको हम लोग यहां पर मैग्नीफाइंग ग्लास से देख सकते हैं। अब इसके अलावा जो दूसरे microorganism हैं उनको देखने के लिए हमें क्या चाहिए होता है? माइक्रोस्कोप चाहिए होता है। कहता है कि that is why these are called microorganism और माइक्रोब्स। इसलिए इन ऑर्गेनिज्म को हम लोग क्या बोलते हैं? microorganism बोलते हैं या फिर माइक्रोब्स बोलते हैं, क्योंकि इनको हम नंगी आंखों से सिंपली देख नहीं सकते हैं। इनका साइज शेप इतना छोटा होता है कि इनको देखने के लिए हमें क्या चाहिए होता है? माइक्रोस्कोप चाहिए होता है। अब यहां पर जो हमारे आसपास दुनिया में microorganism पाए जाते हैं उनको हम चार ग्रुप में डिवाइड करते हैं। ये चार ग्रुप हैं, पहला बैक्टीरिया, दूसरा फंजाई, तीसरा है प्रोटोजोआ और चौथा है अलगी। मतलब कि यहां पर चार प्रकार के microorganism हमारी दुनिया में पाए जाते हैं। ठीक है, कहता है कि some of these common microorganism are shown in figure 2.1 2.4। अब यहां पर कुछ जो कॉमन microorganism हैं जो कि बहुत जगहों पर पाए जाते हैं, देखने को मिलते हैं, बहुत कॉमन हैं, वो यहां पर देख सकते हैं। जैसे बैक्टीरिया यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर आप अलगी देख सकते हैं, यहां पर आप प्रोटोजोआ देख सकते हैं, इसके बाद यहां पर हमारा क्या है, फंगी देख सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर सभी के अलग-अलग वेराइटीज होते हैं। अलगी में देखिए दो टाइप के दिखाए गए हैं, क्लेमाइडोमोनस, स्पाइरोगायरा, प्रोटोजोआ में अमीबा, पारामीशियम, इसके अलावा फंजी में आपका ब्रेड मोल्ड, पेनिसिलियम, इसके अलावा और भी आपको यहां पर एग्जाम्पल दिए गए हैं। तो यहां पर बात क्या है, मतलब क्या है, मतलब यहां पर यह है कि हमारी दुनिया में बहुत सारे microorganisms पाए जाते हैं। बहुत सारे microorganisms को हम लोग चार ग्रुप में डिवाइड करते हैं। कौन-कौन से? बैक्टीरिया, फंजी, प्रोटोजोआ और अलगी। ठीक है, इसके अलावा अगर हम लोग यहां पर बात करें तो आपके मन में एक सवाल आ सकता है या फिर एक और नाम आपने सुना होगा आज तक, और ये नाम है वायरस का। अब देखिए आपके मन में सवाल आएगा कि यार वायरस भी तो बहुत छोटा होता है, वो microorganism के साइज का होता है या फिर उससे भी छोटा होता है, तो फिर उसको हमने क्यों नहीं कहा कि वो भी एक प्रकार का microorganism है, ये सवाल आ सकता है। तो यहां पर सिंपली बात यह है कि देखिए जो वायरस होते हैं ये माइक्रोस्कोपिक होते हैं, मतलब कि इनको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की जरूरत होती है। इनका साइज बहुत ही छोटा है, लेकिन ये microorganism नहीं होते हैं। microorganism से ये बहुत ही डिफरेंट होते हैं, क्योंकि ये जो वायरस होते हैं इनका पूरा जो बॉडी होता है, स्ट्रक्चर होता है, फंक्शनिंग होता है, वो बहुत ही डिफरेंट होता है। microorganism जो है, जो हमारा फंजाई है, प्रोटोजोआ है, या फिर हमारा और जो microorganism है, वो एक ऑर्गेनिज्म है। जैसे हम लोग सारी एक्टिविटीज बॉडी की करते हैं, वैसे वो microorganism भी करते हैं। लेकिन जब हम वायरस की बात करते हैं तो वायरस के बॉडी में इस प्रकार की कोई एक्टिविटी नहीं होती है। वायरस की बात करें तो वायरस जो है वो जब किसी भी सेल के अंदर या फिर किसी ऑर्गेनिज्म के बॉडी के अंदर होता है तभी वो एक जिंदा ऑर्गेनिज्म के जैसा बिहेव करता है और वो रिप्रोड्यूस करता है, अपनी संख्या बढ़ाता है। लेकिन जब वो किसी सेल के बाहर होगा, किसी ऑर्गेनिज्म के बाहर होगा, जैसे इस हवा में अगर वायरस प्रेजेंट है यहां पर, तो हवा में वो एकदम डेड जैसा बिहेव करेगा, लगेगा ही नहीं कि वो एक ऑर्गेनिज्म है या फिर कुछ करेगा भी नहीं। समझ गए? जैसे ही वो आकर के शरीर के अंदर एंटर कर जाएगा तब वो अपनी संख्या बढ़ाना शुरू कर देगा, तब वो रिप्रोडक्शन करना शुरू कर देगा। इस वजह से जो वायरसेस होते हैं, वायरसेस microorganism से डिफरेंट होते हैं, इनका बिहेवियर फंक्शन अलग होता है, ये microorganism नहीं होते हैं। समझ गए? कहता है कि however reproduce only inside the cell of the host organism. Host organism कहने का मतलब क्या है? होस्ट ऑर्गेनिज्म मतलब जिस ऑर्गेनिज्म के शरीर में वो एंटर किए हैं उनकी बात कर रहा है। Which may be a bacterium, plant और एनिमल। वो कोई भी आपका हो सकता है होस्ट। हमारे शरीर में भी वायरस एंटर करता है, हमको कई प्रकार की बीमारियां होती है वायरस की वजह से। इसके अलावा प्लांट में भी वो एंटर कर सकता है, कोई आपको छोटे ऑर्गेनिज्म में भी एंटर कर सकता है, अलग-अलग तरीके से वो एंटर कर सकता है। अब यहां पर एग्जांपल आपको 2.5 इमेज में दिखाया गया वायरसेस का। ये आपको इनकी वजह से कई सारी बीमारियां होती हैं, जैसे कि अभी अब बहुत ही पॉपुलर हुआ था कोरोना वायरस, वो भी एक प्रकार का वायरस की वजह से ही हो रहा था। इसके अलावा जो कॉमन कोल्ड होता है, इन्फ्लुएंजा होता है, इसके अलावा जो ज्यादातर जो कफ होता है वो वायरस की वजह से होता है। इसके अलावा आपको पोलियो, चिकन पॉक्स, ये सब जो बीमारियां होती हैं ये भी वायरसेस की वजह से होती हैं। अब यहां पर देखिए, यहां पर ऐसा नहीं है कि जो हमें सारी बीमारियां होती हैं सारी वायरसेस की वजह से नहीं होती हैं। वायरसेस से होने वाली बीमारियां अलग होती हैं, वहीं जो हमारे आसपास microorganisms रह रहे हैं उनकी वजह से भी कुछ बीमारियां हमको होती हैं। जैसे उदाहरण यहां पर देता है कि डिसेंट्री नाम की एक बीमारी होती है, मलेरिया आपको पता ही होगा, ये बीमारी ऐसे हैं जो कि प्रोटोजोआ की वजह से होते हैं, ठीक है।
इसी प्रकार से जो टाइफाइड होता है, ट्यूबरक्लोसिस होता है, यानी कि जो टीबी की बीमारी होती है, ये बैक्टीरिया की वजह से होती है। मतलब यहां पर सिंपली क्या है कि देखिए हमारे आसपास जो माइक्रो microorganisms रह रहे हैं उनकी वजह से भी हमें कुछ बीमारियां होती हैं, हमें कुछ तकलीफें होती हैं। तो यहां पर इस चैप्टर में हमें यही एक तरीके से पढ़ना है कि microorganisms की वजह से हमें फायदा क्या हो रहा है, नुकसान क्या हो रहा है, कैसे वो काम कर रहे हैं, कैसे हमको नुकसान पहुंचा रहे हैं, ये चीजें यहां पर हम लोग पढ़ने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। तो ये तो तस्वीरें आप देख, देख लिए कि बैक्टीरिया की तस्वीर यहां पर दिया गया है, यहां पर अलगी का तस्वीर दिया गया है, प्रोटोजोआ का तस्वीर दिया गया है, यहां पर फंगी का तस्वीर दिया गया है। ये सब चीजें आप लोग देख चुके हैं। और यहां पर यह तस्वीर है वायरसेस का, इस प्रकार के वायरसेस का स्ट्रक्चर होता है। अब देखिए ये रियल तस्वीर नहीं है, ये तस्वीर एक प्रकार से बनाई गई है कंप्यूटर के द्वारा, ताकि मतलब एक दिखाया जा सके कैसा उसका स्ट्रक्चर होता है, समझ गए। उसका साइज इतना छोटा होता है कि वहां पर यह तस्वीर रियल नहीं है, इसी प्रकार का लगभग स्ट्रक्चर उसका होता है। अब यहां पर आगे सवाल है, सिंपल सा सवाल है, where do microorganisms live. भाई microorganisms कहां रहते हैं, मतलब कहां पर वो रहते हैं, किस क्लाइमेट में रहते हैं, किस कंडीशन में रहते हैं, किस प्रकार के इलाके में रहते हैं। तो आंसर क्या है, सिंपल सा आंसर है, सब जगह रहते हैं, हर तरीके के क्लाइमेट में, हर तरीके के नेचर में, हर जगह पर पाए जाते हैं। मतलब कि मैं यहां पर कमरे में बैठा हुआ हूं तो यहां पर भी बहुत सारे microorganisms रह रहे हैं। हो सकता है मेरे शरीर के अंदर भी बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो, आपके शरीर के अंदर भी हो, आपके कमरे में चारों तरफ बहुत सारे microorganisms प्रेजेंट होंगे। इसी प्रकार से आप अगर हिमालय पर चले जाते हैं या फिर बर्फीले इलाके में चले जाते हैं, उतने ठंडे इलाके में भी microorganisms प्रेजेंट होंगे। इसी प्रकार से आप रेगिस्तान में चले जाएं, थार डेजर्ट में चले जाएं, तो वहां पर भी कुछ microorganisms आपको मिल जाएंगे। सम, मतलब सिंपली समझ रहे हैं, क्लाइमेट के हिसाब से देखें तो हर प्रकार के क्लाइमेट में आपको यहां पर microorganisms पाए जाते हैं। हाँ, ये हो सकता है कि कुछ क्लाइमेट में उनकी संख्या ज्यादा होगी, कुछ क्लाइमेट में संख्या कम होगी। जैसे हमारे इलाके में अगर अभी बारिश का सीजन आ जाए तो बारिश के सीजन में माइक्रो ऑर्गेनिज्म की संख्या बढ़ जाती है, क्योंकि उनके लिए फेवरेबल क्लाइमेट होता है। अगर वहीं पे अगर गर्मी का दिन आए तो संख्या कम हो जाएगी, क्योंकि उनके लिए अनफेवरेबल कंडीशन होता है। तो ये चीज आप एक प्रकार से समझ गए। इसी प्रकार से अगर हम लोग देखें तो microorganisms होते हैं वो कई प्रकार के होते हैं। जैसे कि कुछ microorganisms होते हैं वो सिंगल सेल्ड होते हैं, जैसे कि बैक्टीरिया होता है। उसी प्रकार से कुछ अलगी होते हैं जो कि आपके माइक सिंगल सेल्ड होते हैं, कुछ प्रोटोजोआ भी सिंगल सेल्ड होते हैं, समझ गए। लेकिन यहां पर आपको बहुत सारे अलगी, ज्यादातर फंगी जो होते हैं वो मल्टी सेलुलर होते हैं। और ये कहां रहते हैं, तो ये तो हमने बात कर लिया कि अलग-अलग क्लाइमेटिक कंडीशन में हर जगह पर रहते हैं। और यहां पर ये आपको उनमें से कुछ microorganisms होते हैं जो कि अकेले रहते हैं, अकेले रहने का मतलब अकेले वो घूमेंगे फिरेंगे, खाएंगे पिएंगे, मस्ती करेंगे, अकेले रहेंगे। लेकिन कुछ microorganisms होते हैं वो अकेले नहीं रहते हैं, पूरा बस्ती बसा कर रहते हैं, कॉलोनी बनाकर रहते हैं, एक साथ लाख करोड़ की संख्या में रहते हैं। समझ गए? तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर आगे क्या कहता है, आगे यहां पर टॉपिक है topic number 2.3 microorganisms and us. मतलब क्या, अब हम यहां पर microorganisms की बात करेंगे और हमारे साथ उनका क्या जुड़ाव है, हमारे साथ उनका क्या रिलेशन है, ये चीज बात करेंगे। मतलब सिंपली बात यहां पर यह है कि microorganisms जो होते हैं वो हमारी जिंदगी में क्या असर डालते हैं, क्या हमें उनकी उनसे फायदा होता है, क्या नुकसान होता है, ये सब चीजें यहां पर हम लोग क्लियर करने वाले हैं। अब यहां पर कहता है कि microorganism play an important role in our life. Microorganism हमारी जिंदगी में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं। इनमें से कुछ microorganisms हमारे लिए बेनिफिशियल होते हैं, वहीं कुछ microorganisms जो होते हैं हमारे लिए हार्मफुल होते हैं, क्योंकि वो उनकी वजह से हमें डिजीजेस होते हैं, बहुत तरीके की तकलीफें होती हैं। ठीक है, तो आइए इनके बारे में हम बारी-बारी से समझते हैं, पढ़ते हैं, क्या फायदा नुकसान है, ये सब चीजें डिस्कस करते हैं। यहां पर पहले किस चीज की बात की गई है, फ्रेंडली microorganisms की बात की गई है। सिंपली यहां पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि जो microorganisms हैं उनसे हमें फायदा क्या होता है, वो हमारे किस काम में आता है, आते हैं, ये डिस्कस करते हैं। अब कहता है कि microorganisms are used for various purposes. Microorganism को हम तरह-तरह से अलग-अलग चीजों के लिए यूज करते हैं या फिर वो हमारे काम आ जाते हैं। कहता है कि जैसे कि उदाहरण के लिए हम लोग जो कर्ड देखते हैं, मिल्क से कर्ड बनाने का काम हुआ, वो microorganisms करते हैं। जो हम ब्रेड खाते हैं वो ब्रेड भी microorganisms ही तैयार करते हैं, मतलब मदद करते हैं तैयार करने में। इसी प्रकार से जो केक हम लोग टेस्टी टेस्टी फ्लफी केक खाते हैं, जो कि बहुत ही मजा आता है, टेस्टी लगता है, उसमें भी microorganisms का मदद होता है, तभी वो तैयार हो पाते हैं। इसी प्रकार से एक और उदाहरण दिया गया है कि जो आपके आसपास अल्कोहल का नाम आपने सुना होगा, अल्कोहल लोग पीते हैं, वो भी microorganisms ही तैयार करते हैं। उनकी ही मदद से सैकड़ों हजारों सालों से लोग, अ, अल्कोहल को तैयार कर रहे हैं। इसी के अलावा और भी कई तरीके के यूजेस बताए गए हैं जो कि हमारे आसपास की जिंदगी में हमारे लिए microorganisms बहुत ही मददगार होते हैं। जैसे कि एनवायरनमेंट को क्लीन करने में मदद करते हैं। ज-, उदाहरण के लिए जो हमारे ऑर्गेनिक वेस्ट, ऑर्गेनिक वेस्ट मतलब क्या, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसका जो वेस्ट है, जैसे कि सब्जियों के जो छिलके हो गए, एनिमल वेस्ट हो गया, या फिर एनिमल के फीसेस हो गए, इन सबको एक तरीके से डिकम्पोज करने का काम करता है कौन, microorganisms करता है। समझ गए? और डिकम्पोज करने का मतलब क्या, मतलब कि हार्मफुल और यूजेबल सब्सटेंस में कन्वर्ट कर देता है। मतलब जो वेजिटेबल पील है उसको क्या बना देगा, ह्यूमस में कन्वर्ट कर देगा, जो कि प्लांट के लिए फायदेमंद होगा, और भी चीजों में कन्वर्ट कर देगा जिससे कि हमारे एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं होगा। तो इस तरीके से यहां पर microorganism काम करते हैं। इसके अलावा और भी चीजें बताई गई हैं। क्या है भाई, बैक्टीरिया को हम लोग मेडिसिन बनाने में यूज करते हैं। इसके अलावा सॉइल फर्टिलिटी को इंक्रीज करने के लिए, नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए और भी चीजों में यूज करते हैं। सिंपली बात यहां पर यह है कि जो microorganisms हैं वो हमारी जिंदगी में बहुत ही मददगार होते हैं, हमारे काम को आसान करते हैं, हमारी जिंदगी को आसान करते हैं। तो यहां पर इन सब को, इन सब यूजेस को अब हम क्या करने वाले हैं, बारी बारी से पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले किस टॉपिक की बात करेंगे, कर्ड और ब्रेड के फॉर्मेशन की या फिर मेकिंग की बात करेंगे कि किस प्रकार से microorganism कर्ड और ब्रेड बनाने में मदद करते हैं। कहता है कि you have learned in class 7 that milk is turned into curd by bacteria. आपने क्लास 7 में ही पढ़ा है कि जो मिल्क है उससे कर्ड यानी कि दही बनाने का काम कौन करता है, बैक्टीरिया करता है। समझ गए? तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर एक चीज बता रहा है, यहां पर पहेली है, बोलती है कि I saw that my mother added a little curd to warm milk to set curd for next day. I wonder why. क्यों भाई? क्योंकि जो यहां पर दूध है उस दूध को हमें दही में कन्वर्ट करना है, मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट करना है, और कर्ड में कन्वर्ट करने के लिए वहां पर थोड़ा सा कर्ड डाला जाता है गर्म दूध में, गर्म मिल्क में। क्यों? क्योंकि उस कर्ड में बैक्टीरिया है, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया है। यहां पर देखिए नाम लिखा हुआ है, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया जो है वो जब उस दूध में जाएगा तो वो अपनी संख्या बढ़ाने लगेगा और मिल्क को कन्वर्ट में करना कन्वर्ट करना शुरू कर देगा। यहां पर यही चीज कहता है कि curd contain several microorganisms, of these the bacterium lactobacillus promotes the formation of curd. यही बैक्टीरिया है जो कि मिल्क को कन्वर्ट, मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट करने का काम करता है। कहता है कि it multiplies in milk and convert it into curd. जब हम दूध में थोड़ा सा कर्ड डालते हैं तो वो कर्ड में बैक्टीरिया प्रेजेंट है लैक्टोबैसिलस, वो जब उस मिल्क में जाएगा तो अपनी संख्या बढ़ाना शुरू करेगा और संख्या बढ़ा करके वो दूध को दही में कन्वर्ट कर देगा, दही में कन्वर्ट करने का काम शुरू कर देगा। और धीरे धीरे जब हम रात भर दूध को छोड़ देते हैं तो अगले दिन हमें क्या मिलता है, दही मिलता है, कर्ड मिलता है।
इसके अलावा जो बैक्टीरिया होते हैं उनको हम लोग चीज बनाने में यूज करते हैं, पिकल्स बनाने में यूज करते हैं और भी कई प्रकार के फूड आइटम तैयार करने में यूज करते हैं। जैसे उदाहरण के लिए बात करता है कि जो रवा इडली होती है या फिर जो भटूरा होता है, इसको तैयार करने में भी microorganisms हमारे काम आते हैं, क्योंकि वहां पर बैक्टीरिया और ईस्ट का यूज किया जाता है। और इस कैसे यूज करते हैं भाई, जब हम लोगों को भटूरा बनाना होता है तो हम डो तैयार करते हैं, आटा को सानते हैं, सॉफ्ट आटा को, लेकिन उसमें एक चीज डाला जाता है, क्या डाला जाता है? ईस्ट डाला जाता है। ये ईस्ट क्या करता है, उस डो को फुलाने, फुला देता है और उसको एक प्रकार से सॉफ्ट बना देता है। थोड़ा सा इतना सा आप सानिएगा तो वो फूल करके इतना बड़ा हो जाएगा। समझ गए क्यों हो जाएगा? क्योंकि उसमें हमने ईस्ट डाला था। अब ये कैसे हो जाएगा ये चीज थोड़ा सा हम लोग समझते हैं। तो यहां पर क्या होता है, यहां पर जब हम लोग यहां पर मैदा सानते हैं, मैदा में ईस्ट मिला करके उसको हम लोग क्या करते हैं, डो तैयार करते हैं, थोड़ा सा तैयार करते हैं, उसको थोड़ा सा सॉफ्ट रखते हैं। उसको जब हम लोग छोड़ देते हैं तो इसमें जो ईस्ट प्रेजेंट है वो ईस्ट क्या करता है, वो रिप्रोडक्शन शुरू कर देता है, अपनी संख्या बढ़ाना शुरू कर देता है। और साथ में रेस्पिरेशन जब ये ईस्ट करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं, और ये कार्बन डाइऑक्साइड जब रिलीज करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है उस उस डो के अंदर ही फंस जाता है और वो बबल का फॉर्मेशन कर देता है और हमारा डो इतना बड़ा हो जाता है। थोड़ा सा डो फुल करके इतना बड़ा हो जाता है। समझ गए? तो यहां पर कहता है कि bubbles of the gas fill the dough and increase its volume. जो हमारे कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज किया जाता है इन ईस्ट के द्वारा रेस्पिरेशन के दौरान, वो कार्बन डाइऑक्साइड उस डो में ही फंस जाता है और धीरे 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 हमारे डो का वॉल्यूम बढ़ जाता है, वो डो बड़ा हो जाता है। थोड़ा सा हम लोग डो तैयार करते हैं, इतना बड़ा होता है। ठीक है, कहता है कि this is the basis of the use of yeast in the baking industry for making breads, pastries and cakes. तो इसी कारण से ईस्ट को यहां पर यूज किया जाता है जब हम लोग बेकिंग करते हैं। समझ गए? अब यहां पर बेकिंग की हम लोग बात करें तो यहां पर यह चीज तो आपने देखा ही होगा कि यहां पर आप जब आटा सानते हैं भटूरा बनाने के लिए तो इतना थोड़ा सा सानते हैं, लेकिन कुछ देर बाद इतना वो भर जाता है आपका बर्तन। क्यों भर जाता है? क्योंकि यहां पर इस प्रकार से जो ईस्ट है वो इस डो में क्या करता है, CO2 release करता है रेस्पिरेशन के दौरान, और CO2 देखिए इसी प्रकार से बीच में फंस जाता है। और इसी कारण से जब आप ब्रेड, कोई भी ब्रेड लेते हैं या फिर कोई भी केक लेते हैं तो केक में यहां पर इस प्रकार से बबल्स भरे हुए होते हैं, क्योंकि यहां पर ईस्ट प्रेजेंट था जिसने यहां पर इन एयर बबल्स को भर दिया। एयर बबल मतलब CO2 के बबल जो कि उन्होंने रेस्पिरेशन के दौरान छोड़े थे। ठीक है, तो ये चीज आपका क्लियर हो गया, बहुत ही सिंपल सा चीज है। अब यहां पर अगर मैं आगे बढ़ूं तो आगे यहां पर क्या बात करता है, आगे यहां पर कहता है कॉमर्शियल यूजेस ऑफ microorganism, मतलब हम लोग microorganisms का कॉमर्शियल यूज क्या करते हैं भाई। तो यहां पर देखिए, हम लोग यहां पर अपनी दुनिया में microorganisms को यूज करते हैं अल्कोहल तैयार करने में, वाइन तैयार करने में, एसिटिक एसिड तैयार करने में, जो कि हमारा विनेगर होता है उसको तैयार करने में। इसके अलावा और भी बहुत सारे इंडस्ट्रीज में बहुत तरीके से हम लोग microorganisms का यूज करते हैं, जहां पर कि बहुत लार्ज स्केल पर हम लोग किसी ना किसी चीज का प्रोडक्शन करते हैं। जैसे उदाहरण के लिए कहता है कि yeast is used for commercial production of alcohol and wine. For this purpose yeast is grown on natural sugars present in grain like barley, wheat, rice, crushed fruit juice etcetera. Simply कह रहा है कि देखो हमने क्या किया, हमने जैसे वहां पर आ, हमने मिल्क से कर्ड कन्वर्ट किया, उसी प्रकार से हम लोग क्या करते हैं, हम लोग यहां पर लेते हैं ग्रेन्स। कौन से ग्रेन, जैसे बार्ली हो गया, व्हीट हो गया, राइस हो गया, या फिर जो फ्रूट जूसेस होते हैं इनको लेते हैं। अब ये जो नाम आप सुन रहे हैं, ये सारे ग्रेन्स में क्या होता है, ये सारे ग्रेन्स में शुगर होता है, मिठास होती है। अब चीनी जितना मिठास नहीं होता, लेकिन होता है इनके अंदर नेचुरल शुगर प्रेजेंट होता है। तो यहां पर हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ईस्ट को इनमें मिला देते हैं। अब यहां पर क्या करते हैं, इनसे जो नेचुरल शुगर मिलता है उससे जब ईस्ट रिएक्ट करता है, ईस्ट क्या करता है, उससे मिलता है, तो ईस्ट उस शुगर को कन्वर्ट कर देता है अल्कोहल में। किस चीज में, अल्कोहल में, वाइन में, जिन में, कई प्रकार के आपके बेवरेजेस होते हैं, अलग-अलग चीजों में कन्वर्ट कर देता है। अब यहां पर इसको समझने के लिए एक एग्जाम्पल दिया गया है, कोई खास एग्जाम्पल, सिंपल सा उदाहरण है कि आपको एक 500 ml का बीकर लेना है। बीकर में, बीकर में आपको 3/4 उसको भर देना है पानी से, उसमें 2 से 3 टीस्पून शुगर डाल देना है, उसको अच्छे से मिला देना है, और उसमें यहां पर आप क्या करेंगे, half teaspoon, half spoon yeast powder मिला देंगे शुगर सॉल्यूशन में, और इसको अगर आप गर्म जगह पर 4 से 5 घंटे तक रख देते हैं तो उसके बाद आप इसको अगर स्मेल करेंगे तो काफी एक पंजेंट स्मेल आपको आएगा। ये स्मेल किस चीज का है? ये स्मेल है अल्कोहल का। क्यों भाई यहां पर अल्कोहल कैसे बन गया? तो यहां पर जो ये ईस्ट है ये क्या करता है, ये उस शुगर को लेता है, शुगर को अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट कर देता है। और ये जो हमारा प्रोसेस है, यही प्रोसेस हमारा फर्मेंटेशन कहलाता है। कहता है कि this is the smell of alcohol as sugar has been converted into alcohol by yeast. This process of conversion of sugar into alcohol is known as fermentation. जो यहां पर शुगर का कन्वर्जन हुआ अल्कोहल में ईस्ट के द्वारा, वो हमारा प्रोसेस क्या कहलाता है? फर्मेंटेशन कहलाता है।
तो आइए इसको जरा सा समझते हैं। तो यहां पर हम लोग क्या देख रहे हैं, यहां पर हम लोग फर्मेंटेशन देख रहे हैं। फर्मेंटेशन क्या हुआ भाई? फर्मेंटेशन हम लोग लेते हैं शुगर, शुगर में हम लोग यीस्ट मिलाएंगे, क्या बनेगा हमारा, तैयार होगा यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड और अल्कोहल। ये हमारा पूरा रिएक्शन होता है। फर्मेंटेशन को खोजा किसने था? लुइस पास्चर ने 1857 में। अब देखिए यहां पर बात यह है कि अल्कोहल बनाने का काम हजारों सालों से लोग कर रहे हैं, तो क्या पहले को लोग, पहले लोगों को ये चीजें नहीं पता थी? भाई पहले लोग शराब बनाते थे, अल्कोहल तैयार करते थे, लेकिन ये प्रोसेस काम कैसे करता है, इसमें क्या-क्या चीजें होती हैं, ये लोगों को नहीं पता था। बस पता था कि भाई चीनी लो, उसमें वो चीज मिला दो तो तुम्हारा अल्कोहल बन जाएगा, बस इतना पता था। ये इनको पूरा प्रोसेस इस प्रकार से केमिकल रिएक्शन वगैरह नहीं पता था लोगों को, ठीक है। इसीलिए हम कहते हैं कि फर्मेंटेशन को इन्होंने खोजा था, ठीक है। सिंपल सा बात क्या है, फर्मेंटेशन में क्या होता है, शुगर को हम लोग अल्कोहल में कन्वर्ट करते हैं। कैसे कन्वर्ट करते हैं, यहां पर ईस्ट ये काम करता है, कन्वर्जन का काम करता है, और यहां पर हमारा जब ये रेस्पिरेशन होता है, ईस्ट, ईस्ट रेस्पिरेशन करता है, एनारोबिक रेस्पिरेशन, तो यहां पर शुगर को कन्वर्ट कर दिया जाता है अल्कोहल में और कार्बन डाइऑक्साइड में, ठीक है। सिंपल सी बात है, ज्यादा कुछ टफ है नहीं। आगे देखते हैं तो आगे यहां पर वही बात कह रहा है, क्या बात कह रहा है कि Louis Pasteur discovered fermentation in 1857। 1857 में इन्होंने फर्मेंटेशन खोजा था। आगे यहां पर हमारे सामने अगला यूज है क्या, medicinal use of microorganism. तो microorganism के क्या मेडिसिनल यूज है भाई, देखते हैं आइए। कहता कि whenever you fall ill the doctor give you may give you some antibiotic tablet, capsule और इंजेक्शन सच एज ऑफ पेनिसिलिन। तो यहां पर कहता है कि जब भी आप बीमार होते हैं तो डॉक्टर आपको क्या करता है, एंटीबायोटिक टैबलेट देता है, ठीक है भाई, एंटीबायोटिक टैबलेट दे दिया, जैसे उदाहरण के लिए पेनिसिलिन बहुत ही फेमस है, ठीक है। तो यहां पर ये जो हमारे एंटीबायोटिक टैबलेट्स होते हैं, दवाइयां होती हैं, ये कहां से आते हैं, ये microorganism से आते हैं, microorganism से बनाए जाते हैं। कहता है कि the source of these medicine is microorganisms. These medicines kill or stop the growth of disease causing microorganisms. ये जो आपके मेडिसिन होते हैं जो कि microorganism से ही बनते हैं, इन मेडिसिन की मदद से हम क्या करते हैं, डिजीज कॉजिंग microorganism के संख्या को, ग्रोथ को कंट्रोल कर लेते हैं या फिर उनको पूरी तरीके से हम मार देते हैं। और इस प्रकार के दवाइयों को हम लोग क्या बोलते हैं, एंटीबायोटिक बोलते हैं। मतलब कि वैसी दवाइयां जो कि microorganism को के ग्रोथ को कंट्रोल करने के लिए या फिर ग्रोथ को रोकने के लिए यूज की जाती हैं, यानी कि बीमारियों को ठीक करने के लिए यूज की जाती हैं, उन दवाइयों को हम क्या बोलते हैं, एंटीबायोटिक बोलते हैं, ठीक है। कहता है कि these days a number of antibiotics are being produced from bacteria and fungi.
तो यहां पर क्या होता है, आज के समय में हम लोग बहुत वैरायटी के microorganisms का यूज करके हम लोग यहां पर एंटीबायोटिक दवाइयां बनाते हैं, जिनमें कि कुछ दवाइयां बैक्टीरिया से बनती हैं, कुछ फंजी से बनती हैं। उदाहरण के लिए यहां पर नाम दिया गया है स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासिलिन और एरिथ्रोमाइसिन, ये कुछ उदाहरण दिए गए हैं। अब यहां पर एंटीबायोटिक कैसे खोजा गया था ये चीज यहां पर बताया गया है कि एक यहां पर बायोलॉजिस्ट थे, इनका नाम था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। ये क्या कर रहे थे, डिजीज कॉजिंग बैक्टीरिया के बारे में स्टडी कर रहे थे, उसको कुछ एक्सपेरिमेंट वगैरह कर रहे थे कि भाई कैसे बीमारी होता है, कैसे इलाज किया जाए, ये सब चीजें खोज रहे थे। तो यहां पर ये देखते हैं कि एक इनका कल्चर प्लेट है, मतलब कि एक तरीके से छोटा प्लेट है जिसमें कि वो microorganism रखते हैं, ठीक है। तो वहां पर एक ग्रीन मोल्ड प्रेजेंट है, जैसे कि हम लोग के ब्रेड में मोल्ड लग जाता है ना, उसी प्रकार से इनके कल्चर प्लेट में ग्रीन मोल्ड प्रेजेंट है। और उस ग्रीन मोल्ड की वजह से वहां पर और भी दूसरे कोई भी microorganism ग्रो नहीं कर रहे हैं, बल्कि वो खत्म हो जा रहे हैं और बहुत जगहों पर microorganism को ये मार भी दे रहे हैं। और यही जो ये ग्रीन मोल्ड था, ये क्या था, पेनिसिलिन था। यहीं से यहां पर खोजा गया पेनिसिलिन, जिससे कि हम लोग आज जो दवाई खाते हैं वही क्या है, वही एक प्रकार से मोल्ड से ही बनाया जाता है, वही बैक्टीरिया से बनाया जाता है, ठीक है। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर इस प्रकार से पहला हमारा एंटीबायोटिक दवाई इस प्रकार से खोजी गई थी। इसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे यहां पर क्या कहता है, आगे यहां पर कहता है are some of the are some of the commonly known antibiotics which are made from fungi and bacteria. The antibiotics are manufactured by growing specific microorganism and are used to cure variety of diseases. भाई अलग-अलग प्रकार के microorganism का यूज करके हम लोग अलग-अलग एंटीबायोटिक दवाइयां बनाते हैं और उससे हम लोग क्या करते हैं, तरह-तरह की बीमारियों को ठीक करने में यूज करते हैं। कहता है कि antibiotics are even mixed with the feed of livestock and poultry to check microbial infections in animals. हम लोग एनिमल्स में भी माइक्रोबियल इन्फेक्शन वगैरह को रोकने के लिए क्या यूज करते हैं, एंटीबायोटिक का यूज करते हैं। जो जानवर होते हैं उनको चारा में मिलाकर एंटीबायोटिक दवाइयां हम लोग दे देते हैं ताकि उनको भी किसी प्रकार की बीमारी ना हो, उनको भी किसी प्रकार का इंफेक्शन ना हो। समझ गए। इसी प्रकार से प्लांट्स में भी बहुत सारे डिजीजेस को कंट्रोल करने के लिए हम लोग एंटीबायोटिक दवाइयों का यूज करते हैं। अब यहां पर देखिए एंटीबायोटिक्स के बारे में एक बात बता रहा है कि एंटीबायोटिक जो दवाइयां होती हैं वो हमें, हमें हमेशा क्वालिफाइड डॉक्टर से ही लेनी चाहिए। ऐसा नहीं कि मुझे तबीयत खराब लग रहा है तो लो दवाई खा लो, अपनी मर्जी से नहीं करना चाहिए। क्वालिफाइड डॉक्टर से पूरा अपना सिम्टम्स को दिखाने के बाद आपको एंटीबायोटिक लेना चाहिए, क्योंकि एंटीबायोटिक कई प्रकार के होते हैं, बीमारियां कई प्रकार की होती हैं, कौन सी बीमारी के लिए कौन सा एंटीबायोटिक चलेगा ये डॉक्टर तय कर सकता है, आप तय नहीं करने पाइएगा, ठीक है।
कहता है कि एंटीबायोटिक जब भी आप लोग लें तो एंटीबायोटिक का एक कोर्स होता है, उसको लें और जो कोर्स बताया गया है उस कोर्स के हिसाब से खाएं। मतलब कि अगर आपको डॉक्टर ने बोला कि तीन दिन तक सुबह शाम दवाई खाना है, एंटीबायोटिक खाना है, तो आप तीन दिन तक सुबह शाम एंटीबायोटिक खाइए, उस कोर्स को कंप्लीट कीजिए। क्यों? क्योंकि अगर आप कोर्स को कंप्लीट नहीं करेंगे, भले ही आपकी बीमारी पहले ही खत्म हो जाए, लेकिन अगर कोर्स को कंप्लीट नहीं करेंगे तो वो एंटीबायोटिक दवाई जो है अगली बार से काम करना बंद कर देगा, ठीक से काम नहीं करेगा। इसी प्रकार से अगर आपको बीमारी नहीं है और आप जबरदस्ती एंटीबायोटिक ले, दवाई लेकर के खा लेते हैं, जैसे आपको थोड़ा सा सर दर्द देने लगा और आपने क्या किया, एंटीबायोटिक खा, खा लिया, तो आपका जो एंटीबायोटिक दवाई है वो अगली बार जब सच में बीमारी होगी तो आपके शरीर पर काम नहीं करेगा। इसके अलावा आपके शरीर में कुछ microorganisms होते हैं जो कि आपके लिए फायदेमंद होते हैं, आपको मदद करते हैं। तो जब ऐसे ही घूमते फिरते आप एंटीबायोटिक दवाई खाते हैं तो आपके शरीर के अच्छे वाले microorganisms को भी वो दवाई मार देते हैं। इसलिए जब भी बीमारी हो तो डॉक्टर से पूछ करके डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही आपको दवाई लेना चाहिए और जितना जैसे डॉक्टर ने बोला है उसी प्रकार से दवाई को खाना चाहिए। इसके बाद यहां पर आगे हम लोग बात करने वाले हैं वैक्सीन की। अब यह वैक्सीन क्या होता है भाई? तो यहां पर कहता है कि when a disease carrying microbe enter our body the body produces antibodies to fight the invader. अब यहां पर कहता है कि जब हमारे शरीर में डिजीज कॉजिंग माइक्रोब्स एंटर करते हैं तो हमारा शरीर कुछ सब्सटेंस क्रिएट करता है, कुछ मॉलिक्यूल्स को, कुछ कंपोनेंट क्रिएट करता है जो कि इन डिजीज कॉजिंग माइक्रोब्स को खत्म करने का या फिर उनको शरीर से बाहर निकालने का या फिर बीमारी को खत्म करने के लिए काम करते हैं। अब ये एंटीबॉडीज जो होते हैं वो जब एक बार बन जाते हैं हमारे शरीर में तो हमारा शरीर सीख जाता है कि अगली बार हम लोग कैसे फाइट करेंगे, अगली बार कैसे हम लोग यहां पर ये बीमारी होगा तो डील करेंगे। मतलब उदाहरण के लिए कि एक बार आपको कोई बीमारी हुई, जैसे आपको मान लो मान लीजिए कि फीवर हो गया, फीवर, आपके शरीर में कुछ microorganisms एंटर कर गए, आपके शरीर ने एंटीबॉडी तैयार किया कि भाई इसको कैसे लड़ना है, कैसे लड़ना है इसको, एंटीबॉडी तैयार किया, आपको एंटीबॉडी आपके शरीर ने तैयार किया, सीख लिया कि अच्छा इसको हरा दिए हैं, अगली बार जब ये आएगा ना तो इसको हम पीट के रख देंगे। मतलब क्या, अगली बार वो microorganisms हमारे शरीर में आएगा तो हमारे शरीर को पता है कि इससे कैसे फाइट करना है और हमारा शरीर को कोई नुकसान नहीं होगा, हमारा इम्यून सिस्टम उस बीमारी को रोक लेगा। समझ गए? इस प्रकार से चीजें यहां पर हमारे शरीर में काम करती हैं। अब यहां पर देखिए यहां पर वैक्सीन कैसे काम करता है, तो इसी प्रकार से काम करता है। कैसे काम करता है जरा सा मैं दूसरे इमेज से आपको समझा देता हूं। तो यहां पर क्या होता है कि यहां पर जैसे आपने अभी हाल ही में सुना होगा कि भाई कोरोना वायरस आया था तो उसको भी, उसके भी वैक्सीन लगाए गए थे। तो यहां पर क्या होता है, यहां पर हम लोग क्या करते हैं, तो सॉरी यहां पर एक सेकेंड, हाँ, इस प्रकार से वैक्सीन कैसे काम करता है। अब यहां पर देखिए क्या होता है, हमने क्या बात किया कि हमारा शरीर है, हमारे शरीर में microorganism आया, हमारे शरीर ने एंटीबॉडी बनाया और सीख लिया कि इसको कैसे पीटना है, इसको कैसे हराना है, ठीक है। अगली बार जब भी आएगा हमारा शरीर इसको बीट करेगा, हम हमारा शरीर इसको हराएगा, ठीक है। अब यहां पर क्या होता है वैक्सीन में, वैक्सीन जो हम लोग लेते हैं वो कुछ नहीं होता है, बल्कि वही microorganism को हम लोग लेते हैं, उसको थोड़ा सा कमजोर कर देते हैं। मतलब क्या, वैक्सीन में डेड या फिर वीक माइक्रोब्स होते हैं जो कि हेल्दी बॉडी में एंटर कराए जाते हैं। मतलब यहां पर यह हुआ कि हमारा जो शरीर है उसमें जो microorganism है इसको शरीर के बाहर ही हमने कमजोर कर दिया या फिर इसको मार दिया, और इसको कमजोर करके या फिर मार करके हमारे शरीर में डाल दिया जाता है, और हमारा शरीर जो है एंटीबॉडी तैयार करता है और हमारा शरीर जो है वो सीख जाता है कि कैसे इसको पीटना है, कैसे इसको मारना है। तो जब हमारा शरीर एंटीबॉडी बनाना सीख लिया, हमारा शरीर जो है इस microorganism से फाइट करना सीख लिया, तो अगली बार जब ये पूरा ओरिजिनल असली एकदम ताकतवर होके भी आएगा ना हमारा शरीर में, तो हमारे शरीर को पता है कि इसको कैसे बीट करना है, कैसे मारना है। तो ये अगली बार आएगा, हमारा शरीर को कोई बीमारी नहीं होगा, हम लोग हेल्दी रहेंगे। समझ गए? इस प्रकार से वैक्सीन काम करता है। वैक्सीन में क्या होता है, कुछ नहीं, जो ऑर्गेनिज्म है जिस भी चीज से, जैसे बैक्टीरिया से हमें हो रहा है तो बैक्टीरिया लो, उसको मार दो या फिर उसको कमजोर कर दो, उसको एक ऐसा मतलब बहुत लंबा चौड़ा प्रोसेस है, तो उसको लो, हमारे शरीर में डाल दो, हमारा शरीर सीख लेगा कि इस बैक्टीरिया से कैसे फाइट करना है, तो अगली बार जब ये अटैक करेगा हमारे शरीर को कुछ नहीं होगा, हमारा शरीर इस microorganism को मार करके खत्म कर देगा, हमारे को कोई बीमारी नहीं होगी। समझ गए? इस प्रकार से वैक्सीन काम करता है। सिंपल कि भाई हम लोग डेड या फिर वीक माइक्रोब को हम लोग हेल्दी बॉडी में डाल देते हैं, और जब ये एंटीबॉडी बन जाता है तो ये एंटीबॉडी हमारे शरीर में ही रहता है, हमारे शरीर को आइडिया हो जाता है कि इस माइक्रोब को कैसे खत्म करना है, कैसे भगाना है। और ये इसी प्रकार से हम लोग क्या करते हैं, यहां पर हमारे शरीर में वैक्सीन की मदद से हम लोग किसी भी बीमारी को होने से रोकते हैं। जैसे आप जब छोटे बच्चे होंगे या फिर आपके आसपास बहुत सारे छोटे बच्चे होंगे तो उनको आपको क्या किया जाता है, बहुत सारे वैक्सीन लगाए जाते हैं। ये देखिए चार्ट है कि एक बच्चा एक महीना का होगा तो उसको हेपेटाइटिस बी का लगेगा, यहां पर इसके बाद आपको यहां पर रोटा वायरस का वैक्सीन लगाया जाएगा। या इसके अलावा बहुत सारे, मतलब देख रहे हैं कितने लाइन से कितने सारे वैक्सीन यहाँ पर हैं जो कि अलग-अलग एज पर अलग-अलग टाइम पर लगाए जाते हैं। ये हर बच्चे को लगाया जाता है। हर बच्चा जब 6 महीने का, 12 महीने का, 18 महीने का होता है तो उसको इतने सारे वैक्सीन्स लगाए जाते हैं ताकि उसको किसी भी प्रकार की बीमारी ना हो। मतलब जितने भी बीमारियां हैं जिनको कि रोका जा सकता है वैक्सीन की मदद से, वो चीज यहां पर बच्चों को लगाया जाता है। वैक्सीन के बारे में एक और चीज आपको पता होगा कि एक बार आपके शरीर में वैक्सीन लग गया तो उसके बाद वो बीमारी फिर कभी आपको नहीं होती है। जैसे कि उदाहरण के लिए हेपेटाइटिस बी का आपको लग गया टीका, वैक्सीन लग गया, तो आपको जिंदगी में फिर कभी हेपेटाइटिस बी नहीं होगा, दूसरा बीमारी भले ही हो जाए। समझ गए? अब आपके मन में एक सवाल होगा कि यहां पर देखिए बहुत सारी बीमारियां हैं हमारी दुनिया में जिनके वैक्सीन्स अभी तक अवेलेबल नहीं है, बने नहीं है। वो क्यों नहीं बने हैं? तो भाई उसमें बहुत सारे कारण होते हैं। वहां पर जो microorganism है उसका एक तरीके से तोड़ या फिर काट अभी तक खोजा नहीं गया है, या फिर उससे जो हम लोग वैक्सीन बना रहे हैं तो वैक्सीन काम नहीं कर रहा है, या फिर हमारे हेल्थ के लिए खतरनाक है। तो बहुत सारे कारण की वजह से वहां पर वो चीज नहीं बनाई जाती है। यहां पर यही चीज है कि जब कोई भी माइक्रोब एंटर करता है हमारी बॉडी में, हमारा बॉडी एंटीबॉडी तैयार करता है जो कि उस microorganism से फाइट करता है, और बॉडी इसके बाद सीख जाता है कि माइक्रोब से कैसे फाइट करना है अगर वो दोबारा हमारे शरीर में एंटर करता है। तो यहां पर कहता है कि if dead और weakened microbes are introduced to a healthy body, the body fights and kills the invading bacteria by producing suitable antibodies. The antibodies remain in body and we are protected, we are protected from disease causing microbes forever. This is how a vaccine work. Vaccine कैसे काम करता है हमने सीख लिया कि भाई हम हेल्दी हैं, हेपेटाइटिस बी हमको नहीं हुआ है, लेकिन हमने क्या किया, एक लिया हेपेटाइटिस बी का जो भी है वो हेपेटाइटिस बी का कीटाणु लिया, माइक्रो microorganism लिया, उसको मार दिया या फिर कमजोर कर दिया, और कमजोर करके हमारे शरीर में डाल दिया। हमारे शरीर ने एंटीबॉडी बनाया, एंटीबॉडी बनाने के बाद सीख लिया कि अच्छा बेटा हेपेटाइटिस बी है, अगला बार आएगा तब तुमको बताएंगे। तो अगला बार जब असली में हेपेटाइटिस बी आएगा हमारे शरीर में, तो हमारे शरीर को पता है कि कौन सा एंटीबॉडी बनाना है, और हमारे शरीर में कुछ क्वांटिटी में एंटीबॉडी रहेगा भी, तो अच्छा मजबूत अगर माइक्रोब आएगा फिर भी उसको फाइट करके हरा देगा और हमें कोई भी बीमारी नहीं होगी। इसी प्रकार से वैक्सीन हमारे शरीर में काम करते हैं। यहां पर देखिए बहुत सारी बीमारियां हैं जो कि पहले के जमाने में बहुत पॉपुलर हुआ करती थी, आराम से बहुत लोगों को हुआ करती थी और बहुत लोगों की जान चली जाती थी इनकी वजह से। जैसे उदाहरण के लिए कलरा हो गया, ट्यूबरक्लोसिस हो गया, स्मॉल पॉक्स हो गया, हेपेटाइटिस हो गया, इन सबको एक प्रकार से हमने दुनिया से खत्म कर दिया है या फिर बहुत ही कम कर दिया है वैक्सीन की मदद से। समझ गए?
यहां पर देखिए कहता है कि Edward Jenner discovered the vaccine for smallpox in 1798। Edward Jenner ने वैक्सीन खोजा था स्मॉल पॉक्स का 1798 में, ठीक है। आगे यहां पर यही चीज कहता है कि in your childhood you must have been given injection to protect yourself against several diseases, can you prepare a list of this diseases. तो भाई मैंने आपको चार्ट दिखाया कि बचपन में कितने सारे इंजेक्शन लगते हैं, कितने सारे वैक्सीन लगाए जाते हैं, ताकि तरह तरह की बीमारियों को होने से आपको रोका जा सके। आगे यहां पर कहता है कि it is essential to protect all children against these diseases. सभी बच्चों को इन बीमारियों से बचाना बहुत ही जरूरी है और इस वजह से आज के समय में जितने भी नेसेसरी वैक्सीन हैं, जरूरी वैक्सीन हैं, इनको आपके आसपास के हॉस्पिटल्स में आसानी से पाया जा सकता है। इसके अलावा आपने टीवी में, न्यूज़पेपर में बहुत जगहों पर न्यूज भी सुना होगा या फिर एडवर्टीजमेंट भी देखा होगा, जहां पर सरकार या फिर कोई बड़ा आदमी जैसे अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान बोलता है, फोटो देखी होगी कि आप जाकर के वैक्सीन जरूर लगवाइए, इलाज जरूर करवाइए, पोलियो को हमें जड़ से खत्म करना है, इस प्रकार की बातें आपने देखी होगी। जैसे आपने अमिताभ बच्चन का एक देखा होगा एड जिसमें वो बोलते हैं कि भाई दो हफ्ते से ज्यादा खांसी का क्या मतलब होता है, टीबी होता है, जाकर के तुरंत आप लोग जांच करवाइए। इस प्रकार की सरकार बहुत ऐड चलाती है ताकि हम लोग अपनी समाज से, अपने आसपास के इलाके से इस प्रकार के घातक बीमारियों को पूरी तरीके से खत्म कर सके। इसके अलावा कई प्रोग्राम भी चलाए जाते हैं, जैसे एक प्रोग्राम चलाया गया था पल्स पोलियो प्रोग्राम। सभी बच्चों को, पांच साल से छोटे बच्चों को पोलियो ड्रॉप पिलाया जाता था ताकि यहां पर पोलियो बीमारी को उन बच्चों को होने से रोका जा सके। समझ गए? और ये पोलियो ड्रॉप क्या होता था? ये रियलिटी में एक वैक्सीन आज के समय में भी बच्चों को दिया जाता है, तो ये वैक्सीन एक प्रकार का होता था। अब यहां पर कहता है कि a world wide campaign against smallpox had finally led to its eradication from most part of the world. Smallpox के लिए बहुत सारा कैंपेन चलाया गया तो पूरी दुनिया से लगभग बहुत सारे हिस्सों से इसको खत्म किया जा, जा चुका है। और आज के समय में जो वैक्सीन है वो बहुत लार्ज स्केल पर बनाया जाता है। लार्ज स्केल मतलब सिंपली देखो ना यार, तुम्हारे आसपास जितने भी बच्चों का जन्म हो रहा है, जो भी बच्चा आज के समय में जवान है या फिर बच्चा है, उसको वैक्सीन मिल चुका है। आज के समय में किसी भी हॉस्पिटल में चले जाओ, सरकारी हॉस्पिटल में भी, तो तुमको आसानी से वैक्सीन मिल जाएंगे। कोई बच्चे का जन्म होता है उसको वैक्सीन मिल जाता है। तो सोच लो कि कितने बड़े स्केल पर वैक्सीन का प्रोडक्शन हो रहा है, जिससे कि एनिमल्स और ह्यूमंस, एनिमल्स को भी वैक्सीन लगते हैं, सबको बीमारियों से बचाया जा रहा है। इसके बाद यहां पर आता है टॉपिक इंक्रीजिंग सॉइल फर्टिलिटी। मतलब कि यहां पर हम लोग microorganism का यूज करते हैं सॉइल फर्टिलिटी को इंक्रीज करने के लिए। अब ये यूज करते हैं शब्द सही नहीं होगा। क्यों नहीं सही होगा? क्योंकि भाई देखो, हम लोग बाद में आए हैं, पहले आए हैं microorganism. Microorganism का घर है सॉइल, वहीं पर वो रहते हैं और उनकी मदद से हमको फायदा हो जाता है। तो हम ये नहीं कह सकते हैं कि हम यूज करते हैं, वो हमारे लिए फायदेमंद हैं। समझ गए? तो यहां पर क्या कहता है बात क्या है, इसको पढ़ने से पहले मैं बता देता हूं कि देखिए, आप जहां पर भी देखते हैं कि जहां पर भी खेती होती है, जहां पर भी सॉइल है, वहां पर उस सॉइल में बहुत सारे microorganisms होते हैं। ये microorganisms क्या करते हैं? कुछ microorganisms काम करते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन का, मतलब कि एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन, नाइट्रोजन को कन्वर्ट करते हैं सॉइल में सॉल्यूबल नाइट्रोजन में, मतलब कि ऐसे नाइट्रोजन के कंपाउंड बनाते हैं जो कि वाटर सॉल्यूबल होते हैं, ठीक है, वो एक काम करते हैं। इसके अलावा बहुत सारे microorganisms सॉइल में प्रेजेंट होते हैं जो कि ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज करने का काम करते हैं और सॉइल की क्वालिटी को इंप्रूव करने का काम करते हैं। तो इन microorganisms की वजह से ही जो सॉइल की फर्टिलिटी होती है वो इंक्रीज करती है, और जब हम वहां पर खेती करते हैं तो हम लोगों का खेती बहुत ही अच्छा होता है, आराम से होता है। यही चीज कहता है कि some bacteria are able to fix nitrogen from atmosphere to enrich soil with nitrogen and increase its fertility. मतलब क्या, कुछ microorganisms ऐसे होते हैं, कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो कि एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को सॉइल में फिक्स करने पाते हैं। सॉइल में फिक्स करने का मतलब क्या है, नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर में N2 के फॉर्म में होता है, उसको वो लेते हैं, उसको वो कन्वर्ट कर देते हैं दूसरे कंपाउंड में, जैसे नाइट्रोजन का ऑक्साइड बना दिया या सल्फाइड बना दिया, कोई दूसरा कंपाउंड बना दिया, और वो जो कंपाउंड है वो वाटर में सॉल्यूबल होता है, और वाटर में सॉल्यूबल होने के कारण प्लांट उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं सॉइल से, क्योंकि प्लांट जो हैं वो एयर से नाइट्रोजन को एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं, ले नहीं सकते हैं। समझ गए? इनको हम लोग क्या बोलते हैं, इन बैक्टीरियाज को हम लोग बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सर्स बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद यहां पर अगर आप लोग अगर आगे देखें तो ये आपको सियानोबैक्टीरिया दिख रहा है, ब्लू ग्रीन अलगी, जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है। इसके बाद आगे पॉइंट है क्लीनिंग द एनवायरनमेंट, मतलब कि नाइट्रो जो हमारे microorganisms है वो एनवायरनमेंट को क्लीन करने का भी काम करते हैं। कैसे करते हैं भाई? तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर जो मैन्योर तैयार होता है, जो हमारा एक प्रकार से नेचुरल खाद तैयार होता है। देखिए हमारे आसपास जो खाद यूज होता है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है नेचुरल, एक आर्टिफिशियल। जो हम लोग फर्टिलाइजर्स यूज करते हैं वो फर्टिलाइजर क्या होते हैं, एक प्रकार के केमिकल्स होते हैं जो कि फैक्ट्रियों में बनते हैं। लेकिन यहां पर हमारे आसपास में जो नेचुरल वेस्ट होता है, हमारा एनिमल वेस्ट होता है या फिर ऑर्गेनिक वेस्ट होता है, जैसे कि प्लांट का सब्जी का छिलका हो गया, गाय का गोबर वगैरह हो गया, ह्यूमन वेस्ट हो गया, इन सबको जब हम लोग डिकम्पोज करते हैं तो हमारे पास एक ऑर्गेनिक सब्सटेंस बचता है। मतलब, मतलब एक ऐसा सब्सटेंस बचता है जो कि ऑर्गेनिक चीजों से बना। ऑर्गेनिक का सीधा मतलब है जो कि लिविंग सब्सटेंसेस हैं, जैसे पेड़ पौधा हो गया, ह्यूमंस हो गए, एनिमल्स हो गए, इनसे जो चीजें हमें प्राप्त हो रही हैं उनसे हमारा एक प्रकार का हमने खाद तैयार किया। कैसे तैयार किया? हमने इन सब्सटेंसेस को डिकम्पोज कर दिया। तो ये जो डिकम्पोजिशन का काम होता है, ये जो मैन्योर बनाने का काम होता है, ये भी कौन करते हैं?
microorganism करते हैं। अब यहां पर कहता है कि along with their friends they collected waste of plant, vegetable and fruits from nearby houses and gardens. They put them in a pit meant for waste disposal. After some part some time it decomposed and got converted in manure. ये क्या किया इन्होंने, प्लांट के छिलके ले लिए, प्लांट के वेस्ट ले लिए, या फिर सब्जी के छिलके ले लिए, कहीं पर पेड़ पौधा का कोई टुकड़ा गिरा हुआ है उसको ले लिया, सारे ऑर्गेनिक वेस्ट को हमने क्या किया, एक गड्ढे में, एक पिट में डाल दिया और छोड़ दिया। कुछ समय बाद वो क्या हो गया, मैन्योर में कन्वर्ट हो गया। जैसे कि अगर हम लोग यहां पर देखें तो यहां पर आप लोग क्या देख रहे हैं, यहां पर इस प्रकार से ऑर्गेनिक वेस्ट है, इसको हमने छोड़ा, यहां पर आपका एनिमल वेस्ट है, ये सब वेस्ट को हमने छोड़ा। microorganism क्या करेंगे, इनको डिकम्पोज कर देंगे और डिकम्पोज करके ऑर्गेनिक वेस्ट में कन्वर्ट कर देंगे। ऑर्गेनिक वेस्ट में कन्वर्ट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, वो हमारा एक प्रकार से कन्वर्ट हो जाएगा मैन्योर में, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़े तो आगे यहां पर कहता है कि Boojho and Paheli wanted to know how this happened. तो ये कैसे होता है भाई, तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर आपको एक एक्टिविटी बोलता है जिसमें कि दो पॉट लेने हैं। एक पॉट में आपको क्या करना है, प्लास्टिक, प्लास्टिक वेस्ट रख देना है और दूसरे पेट में ऑर्गेनिक वेस्ट रखना है। ऑर्गेनिक वेस्ट मतलब क्या, सब्जी का छिलका हो गया, कोई सड़ा हुआ फल हो गया, क्या और कोई इसी प्रकार का वेस्ट हो गया, ठीक है। तो यहां पर आपको इन दोनों में डिफरेंस देखना है कि भाई अगर तीन से चार हफ्ते अगर आप रुकते हैं तो क्या डिफरेंस देखने को मिलता है। तो जिस पॉट में, जिस बर्तन में हमने ऑर्गेनिक वेस्ट डाला था वो डिकम्पोज हो जाएगा, लेकिन वहां पर जहां पर जिस पॉट में हमने प्लास्टिक वेस्ट डाला था वो डिकम्पोज नहीं होगा। डिकम्पोज नहीं होगा इसका मतलब क्या, मतलब कि वो जैसा था वैसा ही रहेगा। मतलब यहां पर जो माइक्रोब्स होते हैं वो क्या कर पाते हैं, वो एक प्रकार से यहां पर जो ऑर्गेनिक चीजें हैं जो हमें नेचर से मिलती हैं उनको ही डिकम्पोज करने पाते हैं, प्लास्टिक वगैरह को डिकम्पोज नहीं किया जा सकता है। कहता है कि did you notice that in pot B the polythene bag, empty glasses, bottle and broken toy parts did not undergo any such change, the microbe could not act on them and convert them into manure. कहता है कि you often see large amount of dead organic matter in the form of decaying plant and sometime animals on the ground, you find that they disappear after some time. यहां पर क्या होता है, कहीं पर आपने कभी गए होंगे घूमने तो यह चीज देखा होगा कि कहीं पर कोई पेड़ गिरा या फिर किसी डेड, अ, एनिमल का कोई डेड बॉडी है, वो कुछ समय के बाद गायब हो जाता है, पेड़ पूरा गायब हो जाएगा, एनिमल का डेड बॉडी गायब हो जाएगा। कहां वो चला गया? उसको microorganisms ने क्या कर दिया, डिकम्पोज कर दिया।
Microorganisms decompose dead organic waste of plant and animal, converting them into simpler substances. Simple substances में उनको कन्वर्ट कर देते हैं और ये जो सब्सटेंसेस होते हैं इनको बाद में प्लांट और एनिमल द्वारा यूज कर लिया जाता है। और इसलिए हम कहते हैं कि जो microorganisms हैं वो हमारे नेचर को क्लीन करने का काम करते हैं। हमारे जितने भी वेस्ट होते हैं उनको डिकम्पोज करके उनको एक प्रकार से खत्म कर देते हैं, पूरी दुनिया से हटा दे देते हैं। कहता है कि can be used to degrade the harmful and smelly substances and thereby clean up the environment. Environment को क्लीन करने का काम करते हैं। कौन काम करता है भाई? हमारे यहां पर microorganisms काम करते हैं। यहां पर अभी तक हमने क्या देखा? हमने देखा कि ये जो हमारे microorganisms हैं ये किस प्रकार से हमें मदद करते हैं, हमारा सॉरी हेल्प करने का काम करते हैं। अब यहां पर हमारे पास अगला टॉपिक है, टॉपिक नंबर 2.4, कि microorganisms जो हैं वो हमारे लिए हार्मफुल कैसे होते हैं। हार्मफुल कैसे होते हैं भाई microorganisms? हमने अभी तुरंत वैक्सीन की बात की कि भाई हमारे शरीर में कुछ बीमारियां होती हैं, वो किसकी वजह से होती हैं? microorganisms की वजह से होती हैं। तो यहां पर आइए उनका हार्मफुलनेस देखते हैं। कहता है कि microorganism are harmful in many ways. Microorganism कई प्रकार से हमारे लिए हार्मफुल होते हैं। कहता है कि some of the microorganism cause diseases in human beings, plants and animals. कुछ microorganisms ऐसे होते हैं जिनकी वजह से ह्यूमंस में बीमारियां फैलती हैं। इसके अलावा प्लांट एनिमल में भी कई सारी बीमारियां होती हैं microorganisms की वजह से। अब यहां पर कहता है कि such does disease causing microorganism are called pathogens. अब यहां पर जो microorganisms हमें डिजीज कॉज करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? पैथोजेन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पैथोजेन बोलते हैं। ठीक है, कहता है कि some microorganism spoil food, clothing, leather. Let us study more about their harmful activities. कुछ आपके microorganisms हो गए, उनके बारे में तो सिंपली आपको पता चल गया कि उनकी वजह से हमें बीमारियां होती हैं और ऐसे microorganisms को हम लोग क्या बोलते हैं? पैथोजेन बोलते हैं। अब यहां पर कुछ microorganisms होते हैं जो कि हमारे भोजन को खराब कर देते हैं, हमारे भोजन को, फूड को पॉइजनस बना देते हैं, हार्मफुल बना देते हैं। कुछ जो है क्लोथ्स को खराब कर देते हैं, कुछ लेदर को खराब कर देते हैं। इनके एक्टिविटीज को, इनके एक प्रकार से हार्मफुलनेस को हम लोग देखते हैं। पहले हम लोग किस, हम लोग किसकी बात करेंगे? Disease causing microorganism in humans की बात करेंगे। मतलब कि यहां पर वैसे microorganisms की बात करेंगे जिनकी वजह से ह्यूमंस में डिजीजेस होती हैं। कहता है कि pathogens enter our body through air we breathe, the water we drink और द फूड वी ईट। मतलब यहां पर किसकी बात कर रहा है? पैथोजेंस की। पैथोजेंस मतलब क्या? वैसे microorganisms जो कि डिजीज कॉज करते हैं। अब ये पैथोजेंस हमारे शरीर में आते कहां से हैं? ये पैथोजेंस हमारे शरीर में आते हैं हवा से। जब हम ब्रीद करते हैं तो एंटर करते हैं, जब हम पानी पीते हैं तब ये हमारे शरीर में एंटर करते हैं, जब हम लोग खाना खाते हैं तब ये शरीर हमारे शरीर में एंटर करते हैं। तो कई प्रकार से ये हमारे शरीर में एंटर कर सकते हैं। इसके अलावा ये जो पैथोजेंस हैं ये हमारे शरीर में ट्रांस, ट्रांसमिट हो सकते हैं डायरेक्ट कांटेक्ट की वजह से भी। मान लो कि कोई किसी व्यक्ति को सर्दी खांसी हुआ है, तो आप जनरली देखते हैं कि किसी को अगर सर्दी खांसी होता है तो वो क्या करता है, अपने मुंह और नाक को ऐसे ढक करके रखता है। या फिर किसी को सर्दी खांसी है तो आप, आप उससे दूर रहते हैं, ऐसे ऐसे अपना मुंह नाक ढक के रखते हैं। क्यों? क्योंकि यहां पर उसके कांटेक्ट में अगर आप आएंगे तो उससे जो microorganism है वो आपके शरीर में भी आ सकते हैं। समझ गए? तो यहां पर सिंपली कहता है कि ऐसा कोई पर्सन या ऐसा कोई एनिमल जिसको बीमारी है उसके डायरेक्ट कांटेक्ट में भी आएंगे तो आपको बीमारियां हो सकती हैं जो कि ट्रांसमिट हो सकती हैं। समझ गए? अब यहां पर कहता है, यहां पर एक प्रकार का डिजीज आता है। अब देखिए मैंने क्या कहा कि आप किसी बीमारी, किसी व्यक्ति को जिसको बीमारी है उसके कांटेक्ट में आएंगे तो आपको बीमारी हो सकती है। क्या सभी बीमारियां ऐसी होती हैं? जी नहीं, सभी बीमारियां ऐसी नहीं होती हैं। कुछ खास ऐसी बीमारियां होती हैं जो कि एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसफर हो सकती हैं, जो कि एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट हो सकती हैं। तो उस प्रकार की बीमारियों को हम लोग क्या बोलते हैं? कम्युनिकेबल डिजीजेस बोलते हैं। कहता है कि microbial diseases that can spread from an infected person to a healthy person through air, water, food और physical contact are called communicable diseases. मतलब कि वैसी बीमारी जो कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल सकती है, चाहे वो एयर के माध्यम से हो, वाटर के माध्यम से, फूड, फिजिकल कांटेक्ट के माध्यम से, ऐसी बीमारियों को हम लोग कम्युनिकेबल डिजीज बोलते हैं। जैसे उदाहरण के लिए जो टीबी की बीमारी होती है, ट्यूबरक्लोसिस होता है, वो कम्युनिकेबल डिजीज है। जैसे कि किसी को अगर टीबी आप कांटेक्ट में जाएंगे तो आपको हो सकता है। इसी प्रकार से जो कॉमन कोल्ड होता है, सर्दी खांसी होता है, वो फैल सकता है। इसी प्रकार से कोरोना वायरस आपने सुना होगा, जो कोविड हुआ था, कोविड नाइनटीन, वो भी कैसे ऐसे कांटेक्ट में आने से फैल रहा था, ठीक है। लेकिन कुछ बीमारियां होती हैं जो कि कांटेक्ट में आने से नहीं फैलती हैं। जैसे अगर किसी व्यक्ति को कैंसर हो गया है तो भाई कैंसर हो गया है तो कांटेक्ट में आने से दूसरे व्यक्ति को नहीं फैल जाएगा। इसी प्रकार से और भी बीमारियां होती हैं जो कि फैलती नहीं है, कि जिसको है उसको ही रहेगा, ठीक है। अब यहां पर आगे क्या बात करता है, आगे बात करता है कि when a person suffering from common cold sneezes, fine droplets of moisture carrying thousands of viruses are spread in the air. The virus may enter the body of healthy person while breathing and cause infection.
वही बात है जो मैं कह रहा था कि देखो कोई व्यक्ति है, अगर उसको क्या है, कॉमन कोल्ड है, मतलब सर्दी खांसी बुखार इस प्रकार की चीजें हुई हैं, अगर वो छींकता है, जब वो छींकता है तो छींकने के बाद क्या होता है, छींकने के बाद उस व्यक्ति के माउथ से हजारों की संख्या में वायरसेस निकलते हैं जो कि आसपास के इलाके में फैल जाते हैं। जैसे मैं यहां से अच्छी ऐसे छींका ना, तो यहां से बहुत सारे वायरसेस निकलेंगे, अगर मुझे बीमारी है तो यहां पर पूरे इलाके में फैल जाएंगे। और अगर यहां पर कोई व्यक्ति आ जाता है जो कि हेल्दी है, उसको कोई बीमारी नहीं है, उसके शरीर में वो वायरस एंटर कर जाएगा, वो माइक्रोब एंटर कर जाएगा और एक प्रकार से उसको बीमारी हो जाएगी। यहां पर यही चीज कहता है कि माइक्रोबियल डिजीज, वही तो डेफिनेशन तो यहां पर हमने देख लिया। इन्फेक्टेड पर्सन है, इसने छींका, एयर के माध्यम से दूसरे व्यक्ति में पहुंच गया, या फिर ये फूड, इसने क्या किया, खाना खाया, या फिर एक हमारा कोई इंसेक्ट है जो कि इसके शरीर पर बैठा, इसके माउथ पर बैठा और आकर के खाना में बैठ गया, या फिर और भी माध्यम से बहुत तरीके से यहां पर जो डिजीज है वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ट्रांसफर हो सकता है। जैसे कि इसको क्या किया, मच्छर जाकर के इसको काटा, इसको काटा तो इसका ब्लड ले लिया और मच्छर फिर आकर के हमें काट दिया, तो यहां पर भी ऐसे भी बीमारी फैल सकती है। यहां पर कोई एनिमल है वो भी बीमारी को ट्रांसफर कर सकता है। तो कई माध्यम है जिनसे कि ये बीमारी जो है वो ट्रांसफर हो सकती है। समझ गए? अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे यहां पर क्या कहता है जरा सा हम लोग देख लेते हैं। तो यहां पर आगे कहता है, एक सेकेंड, आगे यहां पर कहता है कि there are some insect and animals which acts as carriers of disease causing microorganism. अब यहां पर एक शब्द आया कैरियर। अब भाई देखो ये जो बीमारियां हो रही हैं ये किसकी वजह से हो रही हैं, microorganism की वजह से हो रही हैं। अब ये microorganism को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का काम करते हैं कुछ ऑर्गेनिज्म, जैसे कि कुछ हमारे आ, कुछ इंसेक्ट होते हैं, कुछ एनिमल होते हैं। जैसे कि अगर हम लोग मच्छर की बात कर लेते हैं तो हमें जो मलेरिया होता है वो मच्छर की वजह से नहीं होता है, बल्कि एक microorganism है प्रोटोजोआ जिसका नाम है प्लाज्मोडियम, ठीक है, उसकी वजह से हमें क्या होता है, मलेरिया होता है, ठीक है। और ये जो मच्छर होता है वो उस प्लाज्मोडियम को कैरी करता है एक जगह से दूसरी जगह, समझ गए। इसी प्रकार से जो रेबीज की बीमारी होती है वो रेबीज जो होता है वो कुत्ते के काटने से नहीं होता, कुत्ता रेबीज नहीं करवाता है, बल्कि एक प्रकार का microorganism है जिसकी वजह से हमें ये रेबीज होता है, कुत्ता उस वायरस को कैरी करता है, समझ गए। तो यहां पर जो है कुछ ऐसे एनिमल्स और इंसेक्ट होते हैं जो कि बीमारियों को कैरी करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाने का काम करते हैं, और ऐसे इंसेक्ट एनिमल को हम लोग क्या बोलते हैं? कैरियर बोलते हैं। जैसे उदाहरण के लिए आपके घर में जो मक्खी होती है, हाउस फ्लाई होती है, वो एक प्रकार का कैरियर है। वो क्या करेगा? वो जाकर के कचरे के ऊपर बैठेगा, कचरे के ऊपर से जो बीमारियां हैं, microorganism हैं, उस, वो उसके पैरों में चिपक जाएंगे और वो आकर के आपके घर में बैठेगा और घर में आपके खाने पर जब बैठेगा तो आपके खाने में उन microorganisms को छोड़ देगा। इसी प्रकार से अगर हम लोग देखें तो यहां पर हमारे आसपास कई बार आप देखते होंगे, आपको कहने सुनने को यह मिलता होगा कि खाना कभी भी खुला नहीं रखना चाहिए, खाना हमेशा ढक करके रखना चाहिए। क्यों कहा जाता है? इसी कारण से कहा जाता है कि जो हाउस फ्लाई है या फिर इसी प्रकार के और भी जो इंसेक्ट हैं वो बाहर गंदगी में जाकर के बैठते हैं और गंदगी में जब वो बैठते हैं तो उनके शरीर में microorganisms आकर के चिपक जाते हैं, लग जाते हैं और जब वो आकर के हमारे घर में खानों पर बैठते हैं तो हमारे खाने में भी वो microorganism को डाल देते हैं। समझ गए? इसी प्रकार से अगर हम लोग यहां पर देखें तो यहां पर दूसरा उदाहरण आपको मॉस्क्यूटो का दिया गया है जिससे कि मलेरिया होता है। एक यहां पर मॉस्क्यूटो, देखिए मैं मॉस्क्यूटो में यह ध्यान रखिएगा सभी मच्छर से मलेरिया नहीं होता है। यहां पर जो मच्छर होती है जिससे मलेरिया होता है वो है फीमेल एनाफिलीज मॉस्क्यूटो। ये खास वेराइटी की मच्छर है, खास वेराइटी का मच्छर है जिससे कि हमें बीमारी होता है, क्योंकि ये जो फीमेल एनाफिलीज मॉस्क्यूटो है वो मलेरिया के पैरासाइट को कैरी करती है, प्लाज्मोडियम को कैरी करती है और उसके काटने के बाद हमारे शरीर में प्लाज्मोडियम आता है जिससे कि हमें मलेरिया होता है। इसी प्रकार से फीमेल एडीज मॉस्क्यूटो है जो कि डेंगू वायरस को कैरी करती है। मतलब क्या? मतलब ये डेंगू वायरस उसकी ये जब आकर के काट देगा तो आपको क्या हो जाएगा? डेंगू हो जाएगा। ठीक है, तो यहां पर बात है कि हम लोग डेंगू को, मलेरिया को कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। तो कंट्रोल करना बहुत ही सिंपल है। कैसे सिंपल है? तो यहां पर बात है कि जितने भी मॉस्क्यूटोज होते हैं वो अपना ब्रीडिंग करते हैं वाटर में, मतलब कि वो अपना संख्या प्रजनन करने का काम करते हैं कहां पर? वाटर में। अपनी संख्या को कहां बढ़ाते हैं? वाटर में बढ़ाते हैं। तो अगर कहीं भी पानी जमा है, जैसे कि नाली है, जाम नाली है, या फिर कहीं पर आपके घर में कोई बर्तन है जिसमें कि कई दिनों से पानी जमा है, तो जहां पर भी पानी जमा हो रहा है उस पानी को जमा ना होने दें, उसको साफ कर दें। या फिर वहां पर अगर कहीं आप साफ नहीं कर सकते हैं तो उसमें थोड़ा सा मट्टी तेल डाल दें या फिर कुछ और इस प्रकार के केमिकल डाल दें, जिससे कि यहां पर वहां पर जो मॉस्क्यूटो है वो अपना ब्रीडिंग ना करने पाए। ऐसा करने पर आप बीमारियों को रोक सकते हैं। अब ये जो चार्ट है ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसमें बताया गया कि कौन सी बीमारी जो है किस microorganism से होती है, कैसे उसका ट्रांसमिशन होता है और कैसे हम लोग इसको प्रिवेंट कर सकते हैं।
ये एकदम ध्यान रखिए, इसको याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे टीबी बैक्टीरिया से होता है, एयर से ट्रांसमिट होता है, मीजल्स वायरस से होता है, एयर से ट्रांसमिट होता है, चिकन पॉक्स वायरस से होता है, एयर कॉन्टेक्ट से ट्रांसफर होता है, पोलियो वायरस से होता है, ये एयर और वाटर से ट्रांसफर होता है। तो इन सबको आपको याद कर लेना है, सीधे याद कर लेना है। ये पूरा चार्ट आप देख लीजिए, याद कर लीजिएगा, इसको पढ़ लीजिएगा। अब यहां पर आगे कहते हैं, क्या कहता है कि कहता है कि some of the common diseases affecting humans they are mode. ये तो यही चार्ट के बारे में बोल रहा है कि यहां पर चार्ट में दिया गया सारा डाटा। इसके बाद यहां पर my disease, disease causing microorganism in animals, animals की बात करते हैं तो जिस प्रकार से एनिमल्स में बीमारियां होती हैं, सॉरी ह्यूमंस में बीमारियां होती हैं, उसी प्रकार से एनिमल्स में भी बहुत सारी बीमारियां ऐसी हैं जो कि यहां पर microorganism की वजह से होती हैं। समझ गए? तो यहां पर देखिए, यहां पर उदाहरण के लिए जैसे foot disease, mouth disease cattle में जो होता है वो वायरस की वजह से होता है। और भी बहुत सारी बीमारियां हैं जो कि वायरसेस या फिर microorganism की वजह से होते हैं। इनके बारे में ज्यादा डिटेल में हमें यहां पर नहीं पढ़ना है। इसके बाद आगे है disease causing microorganisms in plant. Plant की अब हम लोग बात कर लेते हैं। तो यहां पर प्लांट्स में भी बहुत सारे डिजीज जो होते हैं वो microorganism की वजह से होते हैं, जैसे कि वीट के प्लांट में, राइस पोटैटो के प्लांट में, इन सब प्लांट में ये बीमारियां होती हैं। जब ये बीमारियां इन प्लांट्स में होती हैं तो क्या नुकसान होता है? बहुत सारे प्लांट्स डैमेज हो जाते हैं, उनका जो एक प्रकार से यील्ड है वो कम हो जाता है। मतलब कि हमने खेत लगाया था, आधा खेत खराब हो गया, हमको एक क्विंटल अनाज मिलना था, ग्रेन्स मिलने थे, अब पचास किलो ग्रेन्स मिलेंगे। तो यहां पर देखिए बात यह है कि यहां पर इनकी वजह से जो प्लांट्स होते हैं उनको भी नुकसान होता है। यहां पर कुछ आपके एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे कि साइट्रस कैंकर है जो बैक्टीरिया से होता है, रस्ट ऑफ वीट है ये फंगी से होता है, इसके अलावा yellow vein of mosaic of भिंडी है ये वायरस से होता है। तो यहां पर प्लांट्स में भी कई सारी बीमारियां होती हैं जो microorganism की वजह से होती हैं। अब यहां पर इनको खत्म करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, केमिकल्स, बहुत सारे केमिकल्स का छिड़काव करते हैं जो कि हम लोग खेतों में डालते हैं, इन प्लांट्स को देते हैं ताकि इस प्रकार के प्रॉब्लम्स को रोका जा सके। अब यहां पर बात करें तो यहां पर हमारे सामने अगला टॉपिक क्या है, फूड पॉइजनिंग। यहां पर अभी तक हमने बात किया डायरेक्ट जो डिजीज होती है उसकी हमने बात की, लेकिन अब हम यहां पर देखने वाले हैं फूड पॉइजनिंग। ये क्या है भाई, फूड पॉइजनिंग मतलब क्या, जो फूड है वो पॉइजन में कन्वर्ट हो जाता है, भोजन जो है वो खाने लायक नहीं रहता है, अगर खा लेंगे तो हमारी तबीयत खराब हो जाएगी। ये कैसे होता है ये समझते हैं। यहां पर एक चीज कहता है कि बूझो जो है वो अपने दोस्त के घर गया पार्टी में, और पार्टी में उसने बहुत तरीके तरीके की चीजें खाई, बहुत सारी चीजें खाई और बहुत टेस्टी टेस्टी उसको खाना मिला, उसने भरपेट खा लिया। जब वो वापस घर आया तो घर में आते ही उसने वोमिटिंग करना शुरू कर दिया, उल्टी करना शुरू कर दिया, उसको हॉस्पिटल लेके जाना पड़ा और वहां पर डॉक्टर ने बोला कि यहां पर इसका तबीयत खराब हुआ क्योंकि फूड पॉइजनिंग हो गया इसको।
फूड पॉइजनिंग हो गया मतलब क्या हुआ? मतलब यहां पर यह है कि जो भोजन इसने खाया वो भोजन अच्छा नहीं था, वो बल्कि एक प्रकार से पॉइजन में कन्वर्ट हो चुका था। क्यों कन्वर्ट हुआ था? सोचिए सोचिए, हम क्यों कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं? microorganism. किसकी वजह से हुआ होगा? microorganism की वजह से। कहता है कि food poisoning could be due to the consumption of food spoiled by some microorganism. Food poisoning क्यों होता है? क्योंकि वो फूड खराब कर दिया जाता है कुछ microorganism की वजह से। अब यहां पर क्या होता है कि कुछ microorganism होते हैं जो कि आपके जब भोजन में वो आ जाते हैं, भोजन पर जब वो पहुंच जाते हैं तो वो उस भोजन को क्या कर देते हैं, कुछ टॉक्सिक सब्सटेंसेस में कन्वर्ट कर देते हैं। जैसे हमने देखा कि ईस्ट क्या करता है, ईस्ट हमारे जो शुगर्स हैं उनको कन्वर्ट कर देता है, ईस्ट शुगर को कन्वर्ट कर देता है अल्कोहल में। उसी प्रकार से कुछ microorganism होते हैं जो कि हमारे फूड को कन्वर्ट कर देते हैं टॉक्सिक सब्सटेंसेस में, और ये टॉक्सिक सब्सटेंसेस हमारे लिए हार्मफुल होते हैं, हमारे लिए डेंजरस होते हैं, और ये फूड को पॉइजनस बना देते हैं, जिनकी वजह से मतलब कि जब वो फूड हम लोग खाएंगे तो हमारी तबीयत खराब हो सकती है और यहां तक कि हमारा डेथ भी हो सकता है। तो इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है कि जब भी हम भोजन तैयार करें, भोजन बनाएं, तो हम लोग क्या करें, फूड को अच्छे से प्रिजर्व करें, अच्छे से सेफ रखें, ताकि उसको किसी भी प्रकार से प्रॉब्लम ना हो, उसमें किसी भी प्रकार से पॉइजनिंग का खतरा ना हो। अब यहां पर आगे हमारे सामने टॉपिक क्या है, टॉपिक है फूड प्रिजर्वेशन। मतलब कि जो भोजन हमने तैयार किया, भोजन बनाया, उसको microorganism से हम लोग कैसे बचा करके रख सकते हैं, आइए इस चीज को यहां पर हम लोग डिस्कस करते हैं। हमने चैप्टर वन में क्या डिस्कस किया था, हमने ग्रेन्स का प्रिजर्वेशन डिस्कस किया था कि ग्रेन्स जब हम खेतों में उगा लेते हैं तो उनको कैसे प्रिजर्व किया जाता है। यहां पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि किस प्रकार से जो कुक्ड फूड होता है, यानी जो पका हुआ भोजन होता है, उसको हम लोग कैसे प्रिजर्व कर सकते हैं। जैसे कि अगर ब्रेड को अगर हम मॉइस्ट कंडीशन में बाहर छोड़ दें तो उस पर फंगी का अटैक हो जाएगा और वहां पर फंगी उग जाएंगे, जो कि हमारे लिए फिर हेल्दी नहीं होगा, हम लोग उसको खा नहीं सकते हैं। इसी प्रकार से और भी जो भोजन है, नॉर्मल आप लोग सब्जी बनाते हैं, दाल बनाते हैं, चावल बनाते हैं, उन पर भी microorganism का अटैक हो सकता है, उनको भी प्रिजर्व करने का जरूरत होता है। और उसके अलावा बहुत तरीके के चीजें हैं जो कि हम खाते हैं जिनसे कि हमें प्रिजर्व करने की जरूरत होती है। जैसे यहां पर अगर हम लोग देखें, आगे बढ़ते हैं, अलग-अलग टाइप के हम लोग प्रिजर्वेशन मेथड पढ़ते हैं।
सबसे पहला मेथड है केमिकल मेथड। यहां पर क्या होगा भाई, केमिकल यूज होगा। केमिकल्स का यूज करके फूड को हम लोग प्रिजर्व करेंगे। अब केमिकल्स में सबसे सिंपल केमिकल की बात करें तो हमारा जो सॉल्ट है, सॉल्ट को हम लोग यूज करते हैं फूड को प्रिजर्व करने के लिए। इसी प्रकार से एडिबल ऑयल को भी यूज किया जाता है फूड को प्रिजर्व करने के लिए। मतलब कि जैसे जनरली आप अगर देखेंगे जो मीट वगैरह होता है उसको जब हमें प्रिजर्व करना होता है तो उसमें हम लोग क्या मिला देते हैं, उसको ऑयल से कवर कर देते हैं या फिर सॉल्ट से कवर कर देते हैं। इन चीजों से जब कवर कर देते हैं या फिर और भी बहुत सारी चीजों को, तो वो एक प्रकार से माइक्रोब के अटैक को या फिर माइक्रोब्स को कंट्रोल करने में ये मदद करते हैं। समझ गए? कहता है कि therefore they are called preservative. Preservative मतलब क्या, ऐसे केमिकल्स जिनका यूज करके हम लोग फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं वो हमारे प्रिजर्वेटिव होते हैं। यहां पर इसके अलावा जो पिकल्स होते हैं उसमें सॉल्ट और एसिड हम लोग मिलाते हैं ताकि हम लोग माइक्रोब्स के अटैक को रोक सकें। इसके अलावा सोडियम बेंजोएट है, सोडियम मेटाबाइसल्फेट है, ये प्रिजर्वेटिव के रूप में यूज होते हैं जिनको कि हम लोग जैम में, स्क्वैशेस में डालते हैं। मतलब कि अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग केमिकल्स यूज किए जाते हैं प्रिजर्वेटिव के रूप में। जो भी आप फूड देखते हैं जो कि पैक होकर के आ रहा है और वो कई दिनों तक दुकानों में पड़ा हुआ होता है, आप जैसे लेज खाते हैं, कुरकुरे खाते हैं, वो कई दिनों तक, 15 दिन, 20 दिन, महीने दिन तक दुकान में पड़ा हुआ रहता है, फिर भी वो खराब नहीं होता है। क्यों खराब नहीं होता है? क्योंकि उसमें प्रिजर्वेटिव्स ऐड किए जाते हैं, कई प्रकार के केमिकल्स ऐड किए जाते हैं। समझ गए? उसके अलावा और भी रीजन है, आगे हम अभी डिस्कस करेंगे। यहां पर फिर से कॉमन साल्ट की बात आ गई। कॉमन साल्ट का यूज करके हम लोग प्रिजर्व कर सकते हैं मीट और फिश को, बहुत लंबे समय तक हम लोग प्रिजर्व कर सकते हैं उसका कवरिंग कर करके। कहता है कि meat and fish are covered with dry salt to check the growth of bacteria. Bacteria के ग्रोथ को कंट्रोल करने में हमारा कॉमन साल्ट यूज होता है और ये काफी काम करता है। इसके अलावा हम लोग आंवला, रॉ मैंगो, टैमरिन, इन सबको भी प्रिजर्व करने में सॉल्ट को यूज करते हैं, सॉल्ट का कवरिंग करके इसको प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं। इसके बाद हमारा हो गया अगला, अगला क्या है, शुगर। शुगर का यूज करके भी हम लोग प्रिजर्वेशन करने का काम करते हैं। कैसे भाई? तो जो हमारे जैम्स होते हैं, जेलीज होते हैं, स्क्वैशेस होते हैं, इनको शुगर की मदद से प्रिजर्व किया जाता है। कैसे? जो शुगर होता है वो मॉइस्चर को एक प्रकार से कंट्रोल करता है। कैसे कंट्रोल करता है? वो उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, एक प्रकार से उसको सोख लेता है, जिसकी वजह से वहां पर बैक्टीरिया ग्रो नहीं कर पाता है और जिसकी वजह से फूड स्पॉइल नहीं होता, ये जैम जेलीज वगैरह स्पॉइल नहीं होते। इसके अलावा ऑयल और विनेगर का यूज करके प्रिजर्वेशन किया जाता है। और यहां पर आप लोग इसका सबसे अच्छा उदाहरण देखेंगे पिकल्स। पिकल्स देखिए, आप अगर आम को बाहर रख दें, यहां पर मैं रख दूं ना, तो कल तक हो सकता है कि वो आम खराब हो जाए, वो आम खाने लायक नहीं रहेगा। लेकिन अगर आप देखिए आपके घर में जो अचार रखा हुआ है, पिकल्स रखे हुए हैं, वो कई महीनों तक खराब नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि एक चीज आपको पिकल्स में देखने को मिलेगा, क्या होता है, ऑयल होता है। एक और चीज आपको मिलता है विनेगर। कई जगहों पर ऑयल यूज होता है, कई जगहों पर विनेगर यूज होता है। और ये ऑयल और विनेगर क्या करते हैं, यहां पर बैक्टीरिया को एक प्रकार से कंट्रोल करने का काम करते हैं। क्यों? क्योंकि जो इनका लेयर होता है या फिर जो इनका कवरिंग होता है, जो ये एटमॉस्फेयर तैयार करते हैं, उसमें बैक्टीरिया ग्रो नहीं कर सकता है। इसके अलावा वेजिटेबल, फ्रूट, फिश, मीट को भी हम लोग यहां पर इस तरीके से प्रिजर्व करने का काम करते हैं। इसके अलावा है heat and cold treatment. Simple सा बात है भाई, सबसे अच्छा उदाहरण है दूध। आपने देखा होगा जब भी दूध आपके घर में आता है आप क्या करते हैं, सबसे पहले उसको बॉईल करते हैं। क्यों बॉईल करते हैं? ताकि उसके अंदर जितने भी microorganism है वो एक प्रकार से मर जाएं और साथ में जो जो दूध है वो खराब ना हो। तो यहां पर जब हम लोग क्या करते हैं, मिल्क को बॉयल करते हैं, उससे मिल्क में प्रेजेंट सारे microorganisms क्या हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। और इसी प्रकार से फूड को प्रिजर्व करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, फूड को फ्रिज में भी रखने का काम करते हैं। तो भाई फ्रिज में भी एक चीज आप देखते होंगे कि जब फ्रिज में भोजन को रखा जाता है, फूड को रखा जाता है, <coughs> तो वो कई दिनों तक खराब नहीं होता। क्यों नहीं खराब होता? क्योंकि वहां पर टेम्परेचर इतना कम होता है कि वहां पर जो microorganisms हैं वो ग्रोथ नहीं करने पाते और फूड हमारा प्रिजर्व रहता है। तो इस प्रकार से हॉट और कोल्ड ट्रीटमेंट करके हम लोग microorganism को कंट्रोल करने का काम कर सकते हैं। अब इसके बाद यहां पर एक प्रोसेस है जिसको बोलते हैं पाश्चुराइजेशन। अब ये क्या है भाई? यहां पर जो हम लोग दूध को देखते हैं कि दूध हमारे घर में आता है और दूध को हम लोग क्या कर देते हैं, बॉयल कर देते हैं। तो बॉयल से तो पहला तो उसमें जो microorganism है वो खत्म हो जाएंगे, उनका ग्रोथ को एक प्रकार से कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक है। अब यहां पर ये जो बॉइलिंग का प्रोसेस है ना, यही हमारा कहलाता है पाश्चुराइजेशन। लेकिन ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ दूध को बॉयल कर दिया तो हम उसको पाश्चुराइजेशन बोल देते हैं, नहीं, उसमें एक स्पेसिफिक तरीका है। क्या होता है भाई, यहां पर कहता है कि जो दूध है उसको हीट हम लोग कितने डिग्री तक करेंगे, 70 डिग्री सेल्सियस तक करेंगे और 15 से 30 सेकेंड तक अगर उसको हम लोग हीट कर देते हैं और उसके बाद सडनली उसको चिल कर देते हैं और उसको स्टोर कर देते हैं, तो ये हमारा प्रोसेस क्या होता है, पाश्चराइजेशन होता है, ठीक है। और ऐसा करने से जो microorganism है उनका ग्रोथ कंट्रोल हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। और ये प्रोसेस खोजा था सबसे पहले लुइस पाश्चर ने। तो पाश्चराइजेशन क्या होता है भाई, एक प्रकार का प्रोसेस होता है जिस प्रोसेस के जरिए हम लोग microorganisms को के ग्रोथ को हम लोग रोकते हैं या फिर उनको एक प्रकार से खत्म कर देते हैं, उनको पूरी तरीके से मार देते हैं। इस प्रोसेस में क्या होता है, इस प्रोसेस में मिल्क को हम लोग 70 डिग्री सेल्सियस तक हीट करते हैं, 15 से 30 सेकेंड तक हीट करते हैं और इसको सडनली ठंडा कर दिया जाता है। देखिए हमारे घरों में जब हम लोग मिल्क को बॉयल करते हैं तो उसको हम अच्छे से बॉयल करते हैं, लेकिन जहां पर जो आपके चिलिंग और स्टोरिंग सेंटर होते हैं मिल्क के, जहां पर हजारों लीटर में दूध को स्टोर किया जाता है, वहां पर इस प्रकार के प्रोसेस को, पाश्चुराइजेशन के प्रोसेस को फॉलो किया जाता है और इस प्रकार से वहां पर मिल्क को स्टोर वगैरह किया जाता है, ठीक है। तो यह भी एक तरीका है जिससे कि हम लोग क्या करते हैं, दूध को प्रिजर्व करने का काम करते हैं।
अब यहां पर आगे एक तरीका है स्टोरेज एंड पैकिंग। तो यहां पर यह चीज सिंपली बात करता है कि जो आज के समय में जो पैकेज्ड फूड हैं उनको कैसे सेफ रखा जाता है। तो यहां पर आज के समय में जो पैकेज्ड फूड हैं, जैसे कि हम लोग जो ड्राई फ्रूट वगैरह आज के समय में लेते हैं, या फिर आज के समय में जो आपको लेस कुरकुरे आप खाते हो, या फिर आज के समय में यहां तक कि जो आपके वेजिटेबल्स हैं वो भी पैके, पैक होकर के आ रहे हैं। तो यहां पर सबसे पहला तो एयर टाइट कंटेनर में इनको रखा जाता है, जो कि कंप्लीटली एयर टाइट होता है, ऐसे कंटेनर में रखा जाता है ताकि माइक्रोब्स का हमला ना हो। साथ में जो लेस कुरकुरे टाइप के पैकेट्स होते हैं इनमें नाइट्रोजन गैस को भर दिया जाता है, ऑक्सीजन नहीं डाला जाता है, ताकि वहां पर आपका वो फूड खराब ना हो, स्पॉइल ना हो, ठीक है। तो इस प्रकार से कई सारे तरीके हैं जिनसे कि हम लोग क्या करते हैं, फूड के प्रिजर्वेशन का काम करते हैं। कई सारे तरीके हमने देखे, सब यहां पर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहां पर आगे हमारे सामने टॉपिक है टॉपिक नंबर 2.6 नाइट्रोजन फिक्सेशन। अब यहां पर नाइट्रोजन फिक्सेशन में क्या बात कर रहा है भाई, नाइट्रोजन को फिक्स करने की बात कर रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, आपने क्लास 7 में राइजोबियम बैक्टीरिया की बात की थी, आपने वहां पर देखा था कि राइजोबियम बैक्टीरिया क्या करता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है। अब ये जो नाइट्रो, ये जो राइजोबियम बैक्टीरिया है ये कहां पर प्रेजेंट होता है, लेगुमिनस प्लांट के रूट नॉड्यूल्स में प्रेजेंट होता है। ये चीज तो आपने क्लास 7 में पढ़ाई है। तो आइए जरा सा हम लोग रूट नॉड्यूल्स को देख लेते हैं, तब हम यहां पर इसको लेकर के आगे बढ़ेंगे। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर हमारे आसपास जो लेगुमिनस प्लांट्स होते हैं, यानी कि वैसे प्लांट जिनमें लेग्यूम्स पाए जाते हैं, इनका रूट में नॉड्यूल्स इस प्रकार के नोड्स होते हैं। यहां पर आपका ये बैक्टीरिया प्रेजेंट होता है और ये क्या करता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है। रियलिटी में रूट नॉड्यूल्स ऐसे दिखते हैं, यहां पर देख लीजिए। ये क्या करते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करते हैं। नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करते हैं, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यहां पर यह हुआ कि यहां पर ये जो हमारे microorganism हैं ये एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर में जो एयर में प्रेजेंट हमारा नाइट्रोजन है उसको नाइट्रोजनस कंपाउंड में कन्वर्ट करने का काम करते हैं, जिसको कि प्लांट्स एब्जॉर्ब कर सकते हैं। क्योंकि हमारे जो प्लांट्स हैं उनको नाइट्रोजन चाहिए होता है अपने बहुत सारे टास्क के लिए, और नाइट्रोजन एयर में प्रेजेंट तो है लेकिन वो प्लांट्स जो है वो नाइट्रोजन को डायरेक्टली एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं। जैसे CO2 ले लेते हैं वैसे नाइट्रोजन नहीं ले सकते हैं। प्लांट्स नाइट्रोजन लेते हैं सॉइल से, नाइट्रोजन के सॉल्यूबल कंपाउंड से, जो कि वाटर सॉल्यूबल होते हैं, वैसे कंपाउंड से नाइट्रोजन को लेते हैं। तो यहां पर ये जो हमारा राइजोबियम बैक्टीरिया होता है ये यही काम करता है। एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट जो नाइट्रोजन है, जो कि हमारा प्योर नाइट्रोजन है, उसको क्या करेगा, नाइट्रोजनस कंपाउंड में कन्वर्ट कर देगा, किसी दूसरे कंपाउंड में कन्वर्ट कर देगा, जिसको कि प्लांट एब्जॉर्ब कर सकता है, एक्सेप्ट कर सकता है। और यहां पर ये राइजोबियम बैक्टीरिया को क्या फायदा है भाई, राइजोबियम बैक्टीरिया रहता है प्लांट के रूट नोड्यूल्स में, और ये दोनों प्लांट और राइजोबियम दोनों एक दूसरे के साथ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में होते हैं कि भाई ये राइजोबियम नाइट्रोजन देगा प्लांट को और प्लांट इसको खाना पीना रहना सब चीज देगा। तो समझ गए, एक दूसरे की जरूरत को पूरा करते हैं और नाइट्रोजन को फिक्स करने का काम करते हैं, ठीक है। इसके अलावा और भी microorganism होते हैं जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करते हैं, जैसे कि ब्लू ग्रीन अलगी हो गया, और भी कई सारे होते हैं, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने क्या है, नाइट्रोजन साइकिल। नाइट्रोजन साइकिल मतलब क्या, जो हमारे एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है वो अलग-अलग फॉर्म्स में घूमते रहता है। ये एक प्रकार का साइकिल बनाता है। जैसे एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है, हमने अभी तुरंत देखा कि बैक्टीरिया ने क्या किया, उसको नाइट्रोजन के दूसरे कंपाउंड में कन्वर्ट कर दिया, वो कंपाउंड बना, उसको प्लांट ने ले लिया, उसने उसने दूसरा कंपाउंड बना दिया, प्रोटीन बना दिया या फिर और भी चीजें बना दी, फिर उसको एनिमल ने कंज्यूम कर लिया, प्लांट को एनिमल ने खा लिया, वहां पर कुछ केमिकल रिएक्शन होकर दूसरा चीज बन गया, और फिर वहां पर यह पूरा साइकिल चलते रहता है। सिंपली समझ गए। तो यहां पर कहता है कि our atmosphere has 78% nitrogen. Nitrogen is one of the essential constituent of all living organism as part of protein, chlorophyll, nucleic acid and vitamin. जो हमारे शरीर में प्रोटीन है वो किस चीज का बना हुआ है, नाइट्रोजन का बना हुआ है। प्लांट में क्लोरोफिल है किस चीज का बना हुआ है, नाइट्रोजन का बना हुआ है। और भी विटामिन, न्यूक्लिक एसिड किस चीज के बने हुए हैं, नाइट्रोजन के बने हुए हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अब यहां पर नाइट्रोजन हमारा साइकिल कैसे काम करता है, आइए इसको समझते हैं। तो यहां पर देखिए, इसको पढ़ने का उतना जरूरत नहीं है, यहां पर इस चार्ट को देखिएगा तो आपको आसानी से मैं समझा देता हूं कि यहां पर क्या हो रहा है। सबसे पहले नाइट्रोजन कहां प्रेजेंट है भाई, हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है। 78% नाइट्रोजन हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है। अब यहां पर क्या होता है, हमारे आसपास microorganisms हैं जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करते हैं। तो ये क्या करते हैं, एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन को लेते हैं, उसको यहां पर फिक्स करते हैं और कंपाउंड्स में कन्वर्ट कर देते हैं सॉइल में। मतलब नाइट्रोजन कहां आ गया भाई, सॉइल में आ गया, कई सारे अलग-अलग कंपाउंड में कन्वर्ट होकर के। इन कंपाउंड को कौन लेगा, इन कंपाउंड को प्लांट ले लेंगे, ठीक है। लेकिन इसके अलावा एक और चीज है कि जब एटमॉस्फेयर में लाइटनिंग होती है, जब एक बिजली कड़कती है, तो उस समय भी लाइटनिंग की वजह से भी यहां पर एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन क्या हो जाते हैं, सॉइल में पहुंच जाते हैं कुछ कंपाउंड में कन्वर्ट होकर के, समझ गए। तो यहां पर इसके बाद प्लांट ने ले लिया नाइट्रोजन को, नाइट्रोजन के कंपाउंड को, फिर प्लांट को एनिमल ने खा लिया, फिर एनिमल या फिर प्लांट जो है वो जब मर जाते हैं, डेड डिके हो जाते हैं, तो उनका जो वेस्ट मटेरियल है उससे नाइट्रोजन फिर से सॉइल में पहुंच जाता है और इस सॉइल में से कुछ बैक्टीरिया होते हैं वो गैसियस फॉर्म में नाइट्रोजन को रिलीज करते हैं जो कि वापस से एटमॉस्फेयर में पहुंच जाता है। तो इस प्रकार से हमारे एटमॉस्फेयर में अर्थ पर जो नाइट्रोजन है वो एक साइकिल में रिवॉल्व होते रहता है, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होते रहता है और यहां पर इस प्रकार से नाइट्रोजन का बैलेंस एटमॉस्फेयर में बना हुआ रहता है। यहां पर आपको देखना है तो यही बातें लिखी हुई है, कुछ खास लिखा हुआ नहीं है। जैसे यहां पर कहता है कि nitrogen can not be taken directly by plants and animals, certain bacteria and blue green algae present in soil fix nitrogen from atmosphere and convert into compound of nitrogen. Once nitrogen in converted into this usable compound it can be utilised by plant from soil through their root system. ठीक है, वही बातें हैं जो कि मैंने आपको समझाई कि प्लांट ले लिया, प्लांट ने फिर कुछ केमिकल्स बनाए जैसे क्लोरोफिल बनाया या फिर कुछ प्रोटीन वगैरह बना दिया, उसको फिर एनिमल ने ले लिया, एनिमल जब मर गया तो सॉइल में फिर से उसका सारा नाइट्रोजन वापस चला गया और फिर उसके बाद वहां पर कुछ बैक्टीरिया होते हैं जो कि सॉइल के कंपाउंड को, नाइट्रोजन कंपाउंड को क्या कन्वर्ट कर देते हैं, एयर वाले प्योर नाइट्रोजन में कन्वर्ट कर देते हैं। तो इस प्रकार से ये प्रोसेस पूरा चलता रहता है। इसके बाद यहां पर आ जाता है आपके सामने व्हाट हैव यू लर्न्ड, मतलब क्या चैप्टर समाप्त हो चुका है। यहां पर एक्सरसाइजेज हैं, इनको आप देख सकते हैं, आप आसानी से इनको कर भी सकते हैं क्योंकि यहां पर आपको हमने सारी चीजें पढ़ा दी हैं। ठीक है, तो मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।